हेलो डियर स्टूडेंट्स, आज हम लोग शुरू करने वाले हैं रोटेशनल मैकेनिक्स। ऑब्वियस है, अतिशयोक्ति ही होगी कि हम लोग इतने बड़े चैप्टर को crash course के माध्यम से एक लेक्चर में कवर कराना चाहते हैं, है ना। मैं बार बार आपसे यही बात कहता हूँ, लेकिन ठीक है, आइए प्यारे बच्चों मेहनत करते हैं और कोशिश करते हैं जितनी इंपॉर्टेंट चीज़ें हम लोग यहाँ पे कवर कर सकें इस ड्यूरेशन के अंदर। क्लियर है प्यारे बच्चों? आइए फटाफट से बढ़ते हैं आगे। और मैं बार बार आपसे एक ही बात फिर कहता हूँ कि प्लीज़ ओल्ड crash course को प्रॉपर फॉलो करें। जैसे कुछ बच्चे ब्लॉक ओवर ब्लॉक प्रॉब्लम की बात कर रहे हैं, कुछ बच्चे कहीं ट्रॉली प्रॉब्लम्स की बात करें, तो जो चीज़ें या कोलिजन की बात करें तो वहाँ पर एक एक लेक्चर कई कई लेक्चर्स में प्यारे बच्चों आपको मिलेगा। तो जो वो लेक्चर्स आपको वहाँ पे मिलेगा तो आप उसको प्रॉपर कनेक्ट कर पाएंगे। लेकिन प्लीज़ वादा कीजिए पूरा लेक्चर आप देखेंगे, बीच में नहीं छोड़ेंगे, है ना। और जो क्वेश्चंस मैं आपसे पूछता हूँ उसके जवाब जैसे आप कमेंट बॉक्स में दे रहे हैं, प्लीज़ ऐसे ही प्यारे बच्चों उसका आंसर कमेंट बॉक्स में देते रहेंगे। चलिए प्यारे बच्चों बढ़ते हैं आगे, ज़्यादा समय ना ख़राब करते हुए शुरू करते हैं रोटेशनल मैकेनिक्स का ये लेक्चर। और रोटेशनल मैकेनिक्स के इस लेक्चर में मैं आज फिर कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स प्यारे बच्चों कवर करने वाला हूँ। तो आइए शुरू करते हैं पहले क्वेश्चन के साथ। हाँ प्यारे बच्चों, क्वेश्चन आपके सामने the M I moment of inertia की बात कर रहे हैं हम लोग। सबसे पहले मोमेंट ऑफ इनर्शिया पे चर्चा करने वाले हैं। The M I of a disc about its diameter is how much? It's 2 units and its M I about the axis through a point on its rim and in the plane of the disc. प्यारे बच्चों, जब आप मोमेंट ऑफ इनर्शिया की कैलकुलेशन की बात करते हैं तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया कैलकुलेशन में बहुत इंपॉर्टेंट होता है कि मोमेंट ऑफ इनर्शिया में एक्सिस ऑफ रोटेशन प्यारे बच्चों किस जगह पर दी गई है। क्लियर है ना? मोमेंट ऑफ इनर्शिया के बारे में रिवीजन करा दूं क्योंकि मुझे लग रहा है थोड़ी थोड़ी थ्योरी आपको बता देता हूँ। जो काम एस करता है वो थीटा करता है, जो वी करता है वो ओमेगा करता है प्यारे बच्चों, जो ए करता है वो अल्फा करता है, तो जो एम करता है वो क्या करता है, मोमेंट ऑफ इनर्शिया करता है। और मोमेंट ऑफ इनर्शिया बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है Rotational Motion में, जो मास प्ले करता है कहाँ पर प्यारे बच्चों, ट्रांसलेशनल मोशन में। साथ ही साथ मोमेंट ऑफ इनर्शिया डिपेंड करता है मास पर, ओके, मास के डिस्ट्रीब्यूशन पर, है ना, कि मास का डिस्ट्रीब्यूशन कैसा है। साथ ही साथ प्यारे बच्चों मोमेंट ऑफ इनर्शिया डिपेंड करता है बॉडी के शेप और साइज पर। क्या मेरी बात क्लियर है? Yes sir. तो बहुत सारे फैक्टर्स पर मोमेंट ऑफ इनर्शिया प्यारे बच्चों क्या करता है, डिपेंड करता है। चलिए फटाफट से क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। हाँ भाई, सॉल्व कर लिया होगा कुछ बालकों ने तो। The M I of a disc about its diameter is 2 units. प्यारे बच्चों ये एक डिस्क है, ओके। डिस्क जैसी मेरे मन में विचार आता है, डिस्क का मास एम और रेडियस कितने प्यारे बच्चों, आर। यहाँ से मैं जानता हूँ कि इसके सेंटर के अबाउट और इसके प्लेन के परपेंडिकुलर प्यारे बच्चों जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया होता है डिस्क का, that is what, that is M R square by two. Clear है प्यारे बच्चों? और जब बात करते हैं डायमीटर के अबाउट, तो ये रहा प्यारे बच्चों उसका डायमीटर। तो जो डायमीटर के अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया होता है, that moment of inertia about diameter is what, sir इसका क्या कर दूंगा, इसका आधा कर दूंगा।
यानी कि प्यारे बच्चों यह आता है M R square by four. Clear है? अब क्वेश्चन पढ़ते हैं। हाँ जी, M I of a disc about its diameter is two units, its M I about an axis passing through a point on its rim and in the plane of the disc. Yes, identify this is the new axis about which moment of inertia has to be calculated. तो आप समझ रहे हैं थ्योरम ऑफ पैरेलल एक्सिस लगानी होगी प्यारे बच्चों। इस आईडी को अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन क्या कहा गया है, टू कहा गया है। इसे क्या कहूँ प्यारे बच्चों, I dash कह दूँ तो क्या that I dash is equals to yes I ये वाला है ना प्लस मास, और ये डिस्टेंस कितने प्यारे बच्चों, सर ये डिस्टेंस है आर, यानी कि प्लस एम आर का स्क्वायर। आई कितना है मेरे पास सर, ये मेरे पास आई दिया है two plus M R square. क्या है प्यारे बच्चों, मेरे पास I dash आ जाएगा। ओके, अच्छा इस टू से मैं एम आर स्क्वायर की वैल्यू भी कैलकुलेट करूंगा। देखो तो चूंकि टू किसके बराबर था प्यारे बच्चों, that two is equals to M R square by four, तो this M R square is equals to eight. समझ गए ना भाई, हाँ ये मेहनत करवा रहा है। तो भाई टू प्लस एट यानी कि आंसर कितना आ गया प्यारे बच्चों, that answer comes out to be ten units. क्या कोई ऑप्शन दिखाई दे रहा है? यस सर, मुझे दिखाई दे रहा है इसका ऑप्शन डी। इसका मतलब डी प्यारे बच्चों एक सही ऑप्शन, सही आंसर होगा। क्लियर है स्टूडेंट्स? तो ऐसे हम क्या कर सकते हैं, डिस्क के लिए पैरेलल एक्सिस लगाएंगे और पैरेलल एक्सिस लगा करके इस एक्सिस पर पहुंचेंगे जहां पे मोमेंट ऑफ इनर्शिया ऑब्टेन्ड होगा। और जब मुझे इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया ऑब्टेन्ड होगा प्यारे बच्चों, फिर उसके बाद भी सीधे सीधे कुछ नहीं कहा, यहाँ भी उलझाया जा रहा है कि डायमीटर के अबाउट इतना होता है, तो मेहनत करके प्यारे बच्चों इसका आंसर टेन आ जाएगा। तो मैं कह सकता हूँ कि इसका ऑप्शन डी प्यारे बच्चों सही होगा। क्लियर है? Yes, D option is correct. अच्छा, साथ ही साथ इस क्वेश्चन के साथ मैं मोमेंट ऑफ इनर्शिया की छोटी छोटी बातों पे प्यारे बच्चों चर्चा कर सकता हूं आपके साथ। क्या, जब भी आप कभी पैरेलल एक्सिस थ्योरम लगाएं, क्या लगाएं, पैरेलल एक्सिस थ्योरम लगाएं, तो पैरेलल एक्सिस थ्योरम लगाते समय सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या है मैं आपको बता दूं, it's a very important point. हाँ प्यारे बच्चों, मान लीजिए ये तीन एक्सिस मेरे पास हैं, क्लियर है, ये एक्सिस इसके सेंटर ऑफ मास से पास हो रही है प्यारे बच्चों। ये वाली जो एक्सिस है, इस एक्सिस के about moment of inertia I one है, इस एक्सिस के about moment of inertia I two है। ये डिस्टेंस कितनी है प्यारे बच्चों, डी वन, और ये डिस्टेंस कितनी है, डी टू। तो यहाँ पे आप ध्यान रखें, जब आप पैरेलल एक्सिस लगाते हैं तो that I one is equals to I C O M plus M into D one का square, I two is equals to yes I C O M plus M into yes D two का square, I one is equals to I two plus M into D one plus D two का होल स्क्वायर। ध्यान देना प्यारे बच्चों, बहुत इंपॉर्टेंट बात बोल रहा हूँ।
यानी कि जब आप इस एक्सिस के अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकाल रहे हैं तो क्या इस एक्सिस के अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया इस एक्सिस के अबाउट प्लस इसके सम के बराबर होगी? नहीं, ये गड़बड़ है। दोनों में से एक इंपॉर्टेंट बात यह है कि one axis must pass through its centre of mass. ये भी सही है प्यारे बच्चों, ये भी सही है। यानी कि जो थ्योरम ऑफ पैरेलल एक्सिस होती है वो किन्हीं भी दो एक्सिस के लिए एक्ट नहीं करने वाली है। ध्यान रहे प्यारे बच्चों, हमेशा उसमें से जो एक एक्सिस है that must pass through what, centre of mass of the body. उनमें से एक एक्सिस कहाँ से पास होनी चाहिए? एक एक्सिस प्यारे बच्चों सेंटर ऑफ मास से पास होनी चाहिए। क्लियर है? तो एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, एक छोटा सा क्वेश्चन लिख रहा हूँ आपके लिए जो आप लोगों को करना है प्यारे बच्चों। ये है एक सेमी सर्कुलर रिंग। क्या है? एक सेमी सर्कुलर रिंग। और इस सेमी सर्कुलर रिंग का इस एक्सिस के अबाउट प्यारे बच्चों आपसे पूछा गया है मोमेंट ऑफ इनर्शिया बताइए। क्लियर है? ये प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में इस क्वेश्चन का प्यारे बच्चों आंसर ज़रूर लिख करके दें, क्योंकि अगर ये कंसेप्ट आपको समझ में आया है तभी आप इसको सॉल्व कर पाएंगे। क्लियर है? एक बात मैं आपको बता दूं, हाँ क्या, कि टू एम आर स्क्वायर इसका आंसर नहीं है। चलिए प्यारे बच्चों बढ़ते हैं आगे और करते हैं अगला सवाल। हाँ जी, a solid cylinder of radius r and length three r is made of a material having a density rho. Okay, now the two hemisphere each of radius r is removed from the two ends of the cylinder as shown in the figure. Determine the moment of inertia of this object about the axis of the cylinder. तो प्यारे बच्चों आपसे कह रहा है कि भाई पहले पूरा का पूरा ये सिलेंडर था, ओके, हाँ जी। अब भाई ये जो सिलेंडर है इस सिलेंडर में से कट कर दिया गया है, किसको? दो हेमिस्फीयर्स को प्यारे बच्चों हमने कट कर दिया है। कहाँ कहाँ से? एक यहाँ से और एक यहाँ से। क्लियर है? तो अभी जैसे कट किया तो ये वाला शेप बन गया। तो अब आपसे कह रहा है यार इस वाली शेप का मोमेंट ऑफ इनर्शिया प्यारे बच्चों क्या होगा, ये आपसे सवाल पूछा गया है। क्लियर है? तो जैसे आप मास ऐड करते हैं ऐसे आप प्यारे बच्चों मोमेंट ऑफ इनर्शिया भी ऐड कर सकते हैं और सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं about the same axis. Okay, about the same axis the moment of inertia can be added and moment of inertia can be subtracted. Is that clear? तो सबसे पहला काम क्या करेंगे प्यारे बच्चों, इसको फिल करते हैं। हाँ, इस कैविटी को क्या करते हैं, फिल करते हैं। तो जब मैं इस कैविटी को फिल करूँगा तो क्या इस कैविटी को फिल करने के लिए I required what sir, I require a a solid hemisphere. हम्म, क्या प्यारे बच्चों मेरी बात क्लियर है? ओके, और इस कैविटी को कवर करने के लिए भी मुझे क्या एक सॉलिड हेमिस्फीयर ही चाहिए? Yes sir. तो प्यारे बच्चों मेरे पास दो सॉलिड हेमिस्फीयर आ गए हैं। अच्छा, ये मैंने ऐड किए हैं, समझिए बात को ध्यान से, है ना, क्योंकि तभी तो क्या बनेगा, तभी तो एक पूरा का पूरा सिलेंडर यहाँ पर फॉर्म होगा।
ये बन गया मेरा पूरा का पूरा सिलेंडर। अब सोचो ये ऐड कर दूंगा तो उसका मास बढ़ जाएगा, तो एक काम करते हैं, क्या इसका एक निगेटिव मास मान करके ऐड कर दूं? हाँ, तो जैसे आप इसका निगेटिव मास मान करके प्यारे बच्चों ऐड कर देंगे, कहाँ पर, इस प्लेस पर और इस प्लेस पर, ये सिचुएशन एक्चुअल में प्यारे बच्चों क्रिएट हो जाएगी। क्लियर है? यानी कि वही निगेटिव मास वाला जैसे कंसेप्ट यूज़ करते थे, ऐसे यहाँ पे आप निगेटिव मोमेंट ऑफ इनर्शिया वाला कंसेप्ट क्या करेंगे प्यारे बच्चों, यूज़ कर देंगे। क्लियर है? आइए जरा देखते हैं प्यारे बच्चों इसका डिटेल सोल्यूशन। डेंसिटी आपको मेटल की कितनी गिवन है प्यारे बच्चों, डेंसिटी आपको इस मेटल की रो गिवन है। लेकिन इसके लिए आपको बहुत सारी चीज़ें पता होनी चाहिए। जैसे क्या क्या पता होना चाहिए, जैसे कि सिलेंडर है, हाँ प्यारे बच्चों, इस सिलेंडर का मोमेंट ऑफ इनर्शिया, ओके, अगर ये एक सॉलिड सिलेंडर है तो इस सॉलिड सिलेंडर का मोमेंट ऑफ इनर्शिया इस एक्सिस के अबाउट, फटफट आइए होट फटाफट से, मास एम और रेडियस आर है, तो प्यारे बच्चों M R square by two होता है। और इस एक्सिस के अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया, भाई ये पेपर में सवाल कई बार पूछा जा चुका है, अगर सिलेंडर की लेंथ कितनी है एल और रेडियस कितनी है प्यारे बच्चों आर, तो इस एक्सिस के अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया होता है एम आर स्क्वायर बटे चार plus M L square by twelve. Clear है प्यारे बच्चों? तो ये हमें पता होना चाहिए। साथ ही साथ क्या हमें ये भी पता होना चाहिए कि जो मेरा होलो, सॉरी, जो मेरे पास एक सॉलिड स्फीयर है, इस सॉलिड स्फीयर का मोमेंट ऑफ इनर्शिया इस एक्सिस के अबाउट कितना होगा प्यारे बच्चों? सर इसके अबाउट होगा two by five M R का स्क्वायर। और प्यारे बच्चों अगर मैं इसका आधा पार्ट ले लूं तो ये भी मुझे पता होना चाहिए क्या कि इस आधे पार्ट का मोमेंट ऑफ इनर्शिया भी प्यारे बच्चों two by five M R square ही होता है। ये एक इंपॉर्टेंट बात है। चलिए, मास एम है और रेडियस कितने हैं प्यारे बच्चों आर। क्लियर है? तो अब जरा सोचो, ये टुकड़ा मेरे पास है एक निगेटिव वाला, मतलब ऐसे दो टुकड़े हैं मेरे पास जिनके मासेस निगेटिव हैं। क्लियर है ना? और मुझे अब क्या करना है, इस वाले सिलेंडर के लिए इस प्रॉब्लम को प्यारे बच्चों सॉल्व करना है। अच्छा, एक छोटी सी बात और, क्या मैं इसका वॉल्यूम लिख सकता हूँ, क्योंकि इसका मास भी तो निकालना पड़ेगा ना भाई। तो इसका मास कितना होगा प्यारे बच्चों? सर इसका मास होगा two by three pi R cube into rho. Clear है? लेकिन क्या एक माइनस यूज़ करूंगा? यस सर, क्योंकि निगेटिव लेना पड़ेगा। अच्छा, ऐसे एक नहीं बल्कि कितने होंगे, दो, ध्यान रखना, क्योंकि जब मैं प्यारे बच्चों इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर रहा हूँ, ए कौन सी प्रॉब्लम को, इस वाली प्रॉब्लम को, तो देखिए एक ये रहा और प्यारे बच्चों एक ये रहा, समझ रहे हैं? इसका moment of inertia sir two by five, इसका मास एम वन कहूँ, एम वन इंटू, हाँ प्यारे बच्चों आर स्क्वायर होगा, इसका moment of inertia two by five एम वन ही कहूँ क्योंकि मास तो सेम है, इंटू आर स्क्वायर होगा। क्लियर है? और प्लस, हाँ जी, एक सिलेंडर जो मेरे पास है पूरा का पूरा, उसका भी मुझे मास निकालना होगा। तो ज़रा देखें भाई कितने कितने मास आने वाले हैं प्यारे बच्चों इसके। इसका जो पूरे का मास आएगा, हाँ जी, इस पूरे की रेडियस कितनी है बेटे? सर इस पूरे की रेडियस कितनी है? थ्री आर है। तो जो इसका मास होगा that mass is equals to, yes, हाँ भाई, पाई आर स्क्वायर एच कितना है sir? Three R into rho. ये आ गया मेरे पास mass of complete cylinder. Clear है? चलो बेटे इसका मास आप निकाल चुके हैं, हाँ जी, rho into two by three pi r cube. Is that clear? चलो भाई इसको कहते हैं अलविदा यहाँ से, हाँ जी, ये हो जाइएगा यहाँ से गायब। अब बस प्यारे बच्चों आंसर निकालना है, सॉल्व हुआ रखा है, कुछ क्वेश्चन में बचा ही नहीं। हाँ जी, इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया कितना होगा इस वाले पार्ट का? इस वाले पार्ट का मोमेंट ऑफ इनर्शिया होगा sir that I is equals to, हाँ बेटे, क्या टू बाई फाइव, क्या रो इंटू, क्या two by three pi r cube into, हाँ जी, आर का स्क्वायर। क्लियर है? और इस वाले पार्ट का भी क्या यही होगा? Yes sir, two by five into rho into two by three, हाँ बेटे, pi r cube into r का स्क्वायर। लेकिन क्या इन दोनों टर्म को हमें निगेटिव लेना पड़ेगा? Yes sir. और बेटे इसका जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया लिखेंगे इस वाले सिलेंडर का, इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया कितने लिखेंगे सर? इसका लिखेंगे m r square by two, यानी कि मैं लिख सकता हूँ sir one by two pi r square into three r into rho. क्या क्लियर है बेटे, है ना? ये तो आ गया आपके पास मास, है ना, into r square into r का स्क्वायर। तो ये मेरे पास इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया आ गया। एक एक्सिस पर है ये भी, एक एक्सिस पर है ये भी, एक एक्सिस पर है ये भी। Moment of inertia can be added और सबट्रैक्टेड एट द सेम एक्सिस। तो प्यारे बच्चों कहने का मतलब शॉर्ट में अब ये हुआ, भाई ये तो हटा दो, इसकी तो कोई आवश्यकता है नहीं, आप सब बच्चों को याद हो गया होगा ये रिजल्ट्स। और बेटे याद रखें, है ना, ये रिजल्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, इसके ऊपर प्यारे बच्चों क्वेश्चन भी पूछा गया है। तो बात करते हैं प्यारे बच्चों, अब फाइनली रिजल्ट लिखना है मुझे। So that I is equals to that I moment of inertia of this particular system is, yes, I of cylinder, I of cylinder minus two times I of this solid hemispheres. Okay, that I of cylinder was, sir ये था वन बाई टू। हाँ बेटे मास कितना था याद है sir? Yes sir, rho into पाई आर स्क्वायर, एच कितना था, हाइट कितनी थी, थ्री आर, हाँ बेटे, इंटू आर का square minus two times, minus two times इसका मास कितना आया था सर, इसका मास आया था two by three pi r cube into rho, okay बेटा, इंटू आर स्क्वायर और साथ में किसका फैक्टर, क्या एक टू बाई फाइव का फैक्टर भी आ जाएगा। क्लियर है? इस पूरी टर्म को प्यारे बच्चों सॉल्व करेंगे तो सॉल्व करने के बाद मेरा ऑप्शन सी आ जाएगा। तो आशा करता हूँ समझ में आ रहा होगा। यानी कि जिस तरह से हम लोग निगेटिव कैविटी वाले प्रॉब्लम्स करते थे, ऐसे ही हमें यहाँ मोमेंट ऑफ इनर्शिया वाले प्रॉब्लम्स करने होंगे। पूरे सिलेंडर का निकालो, इसमें से इन दोनों के माइनस कर देंगे तो मेरे पास इस पूरे के पूरे सिस्टम का प्यारे बच्चों मोमेंट ऑफ इनर्शिया कैलकुलेट हो जाएगा। आशा करता हूँ समझ में आ रहा होगा। हाँ जी प्यारे बच्चों शुरू करें। Two rods of equal mass and length and lie along the y axis and x axis, okay, with their centers origin. What is the moment of inertia of the both about the line y is equals to x? हाँ प्यारे बच्चों, ये रहा एक सिस्टम आपका, वही एक्स वाई सिस्टम, और इस एक्स वाई सिस्टम में प्यारे बच्चों का इस कोऑर्डिनेट सिस्टम में ये आपके पास दो रोड्स हो गई। क्लियर है? ये इनका प्यारे बच्चों सेंटर है। कमाल की बात है, मोमेंट ऑफ इनर्शिया पूछा कहाँ गया है, ये अपने आप में एक इंपॉर्टेंट बात है। तो प्यारे बच्चों उसका जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया पूछा गया है वो पूछा गया है इस एक्सिस के अबाउट। और ये लाइन क्या है सर, ये लाइन है y is equals to x, जहाँ पर थीटा कितने डिग्री है प्यारे बच्चों, 45 डिग्री है ना। क्या कह रहा है, what is the moment of inertia of the both about the line x is equals to y, यानी कि इस एक्सिस के अबाउट प्यारे बच्चों मोमेंट ऑफ इनर्शिया आपको क्या करना है, इसका कैलकुलेट करना है। तो करते हैं शुरू फटाफट से। हाँ बेटे, तो सबसे पहला काम एक काम करते हैं, इस एक्सिस के about moment of inertia calculate करते हैं दोनों रॉड्स का। क्लियर है? इसको ब्रेक करते हैं दो अलग अलग पार्ट में। पहले जो ये रॉड यहाँ होगी, क्या इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया प्यारे बच्चों M L square by twelve होगा। फिर ये जो दूसरी रॉड है, क्या इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया भी इसके about M L square by twelve होगा। दोनों को एडेड अप कर दूंगा तो क्या इसका जो नेट मोमेंट ऑफ इनर्शिया होगा, क्या प्यारे बच्चों वो M L square by six हो जाएगा। क्लियर है? तो इसका मतलब इस पूरे सिस्टम का मोमेंट ऑफ इनर्शिया इसके about M L square by six आ जाएगा। हाँ जी, कितना आ गया बेटे, M L square by six. आपका परिचय करा दूं किससे, थ्योरम ऑफ परपेंडिकुलर एक्सिस से, ताकि ये सवाल आपको कोई दिक्कत पैदा ना करे, है ना। तो थ्योरम ऑफ परपेंडिकुलर एक्सिस में भी बड़े इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं प्यारे बच्चों, ध्यान दीजिए। ये कौन सी एक्सिस है, एक्स एक्सिस। क्लियर है प्यारे बच्चों? हाँ सर बिल्कुल क्लियर है बेटे। ये कौन सी एक्सिस है सर, ये वाई एक्सिस है। और ये कौन सी एक्सिस है प्यारे बच्चों, ये जेड एक्सिस है। तो मैं आपसे कह रहा हूँ कि अगर मान लीजिए इस प्लेन में एक्स और वाई एक्सिस लाई कर रहे हैं। प्लेन में कौन लाई कर रहे हैं? एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस। इस एक्सिस के about moment of inertia I X हो, इस एक्सिस के about moment of inertia I Z हो, तो जो सेंटर से पास होने वाली एक्सिस है जो उसके प्लेन के परपेंडिकुलर है, इनके इंटरसेक्शन पॉइंट से पास होने वाली और उसके प्लेन के परपेंडिकुलर जो एक्सिस होगी प्यारे बच्चों, इस एक्सिस के अबाउट जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया होता है I Y is equals to I X plus I Z होता है। ये आप सभी को पता होना चाहिए। अच्छा, इसमें इंपॉर्टेंट क्या है? इंपॉर्टेंट ये है कि जो एक्सिस इस प्लेन में लाई कर रही हैं, ध्यान रहे उन्हीं का सम इस तीसरी जो उसके प्लेन के परपेंडिकुलर उसके बराबर होना चाहिए। चलिए मान लीजिए मैं आपसे कहता कि देखिए ये एक प्रॉब्लम लेते हैं। इस वाली प्रॉब्लम में प्यारे बच्चों ये कौन सी एक्सिस है? एक्स। ये कौन सी एक्सिस है प्यारे बच्चों? वाई। और ये कौन सी एक्सिस है? जेड। तो आप देख रहे हैं जेड एक्सिस के इसके प्लेन के परपेंडिकुलर है, तो अगर ये प्यारे बच्चों I Z हो और ये क्या हो सर, ये आई एक्स हो और ये क्या हो, ये आई वाई हो, तो क्या मैं लिख सकता हूँ क्या that I Z is equals to I X plus I Y. आशा करता हूँ ये समझ में आ रहा होगा। चलिए प्यारे बच्चों उस क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। ये दोनों रॉड्स आपकी आ चुकी थी। हाँ जी, इस एक्सिस के अबाउट आपका मोमेंट ऑफ इनर्शिया आ गया था M L square by six. आपको निकालना है इस एक्सिस के अबाउट। जरा बताइए जैसी एक्सिस ये है, क्या प्यारे बच्चों ऐसी ही एक एक्सिस मेरे पास क्या ये है? अरे जैसी रोटेशनल टेंडेंसी इधर होगी ऐसी ही तो रोटेशनल टेंडेंसी इधर होगी, तो इसके अबाउट भी आई है, इसके अबाउट भी आई है। क्या दोनों एक्सिस इसके प्लेन में लाई कर रही है? यस सर। तो क्या इसको आई एक्स कह दूं, क्या बेटे इसको आई वाई कह दूं? तो क्या ये जो I Z होगा यानी कि this M L square by six, this is equals to I plus I यानी कि टू आई, यानी कि this M L square by six is equals to two I, so that I is equals to M L square by twelve. Okay प्यारे बच्चों, so this is the answer, that is the moment of inertia of the system about the line y is equals to x. तो मैं कह सकता हूं प्यारे बच्चों कि इसका ऑप्शन सी सही होगा। क्लियर है? आइए चलिए बढ़ते हैं आगे और करते हैं अगला सवाल।
Thank you students, आप लोगों का बहुत प्यार मिल रहा है इस फ्री ऑनलाइन crash course के आ, द्वारा जो आप लोग देख रहे हैं उसमें आपके लाइक्स और कमेंट्स कंटिन्यूसली प्यारे बच्चों प्राप्त हो रहे हैं। देख करके बहुत अच्छा लगता है, मोटिवेशन मिलता है। मैं आपके साथ एक इन्फॉर्मेशन और शेयर करना चाहता हूं प्यारे बच्चों, जो कि डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है। वहां पर एक लिंक दिया गया है, प्लीज़ आप उस लिंक पर क्लिक करें और उस लिंक पर क्लिक करके रजिस्ट्रेशन करवाएं आपके इस JEE मेंस के crash course की ऑनलाइन टेस्ट सीरीज़ के लिए, जो बिल्कुल फ्री है। ठीक है प्यारे बच्चों, साथ ही साथ जो बच्चे कोटा आकर JEE advanced की तैयारी करना चाहते हैं उनको भी मैं बता दूं कि उनके लिए एक लिमिटेड सीट्स वाला एक बैच हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं, जिसकी डेट है प्यारे बच्चों 27 ऑफ जनवरी। तो प्लीज़ प्रायर रजिस्ट्रेशन कराएं और उस बैच को अगर आप ऑफलाइन ज्वाइन करना चाहते हैं तो उसको ज्वाइन करके अपने JEE advanced की सक्सेस को प्यारे बच्चों श्योरिटी में कन्वर्ट करें। Thank you very much.
आए प्यारे बच्चों करते हैं एक बहुत बढ़िया सवाल मोमेंट ऑफ इनर्शिया के ऊपर based. Rectangular plate about an axis passing through P and perpendicular to the plate is I, then the moment of inertia PQR about an axis perpendicular to the plane of the plate आपसे प्यारे बच्चों पूछ रहा है। ये प्लेट आपको दिखाई दे रही है पी एस आर और एक है पी क्यू आर, और ये पूरी प्लेट प्यारे बच्चों आपको दिखाई दे रही है। तो आपसे कह रहा है यार पूरी की पूरी इस रेक्टेंगुलर प्लेट का जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया है, जब वो यहाँ से पास हो रहा है, कहाँ से, पी से, प्यारे बच्चों इसके अबाउट प्यारे बच्चों मोमेंट ऑफ इनर्शिया कितना है, दैट इज आई। ओके, अब आपसे कह रहा है यार ये आपको रिलेशन बताना है कि अगर मैं इसके दो पार्ट कर दूं, है ना, प्लेटों के, इस प्लेट को मैं दो पार्ट में प्यारे बच्चों ब्रेक कर रहा हूँ। कैसे, एक प्लेट तो मैंने ये ब्रेक कर ली और एक प्लेट प्यारे बच्चों मैंने ये वाली ऐसे ब्रेक कर ली। अब सोचो ये एक्सिस है ये और एक एक्सिस है प्यारे बच्चों ये, क्लियर है। तो यहाँ से अब आप ध्यान से देखें, ये जो ऊपर वाली ये जो प्लेट दिख रही है, क्या ये प्लेट पी क्यू आर है? यस सर। और ये, ये जो प्लेट है प्यारे बच्चों ये क्या है सर, ये वाली प्लेट है पी एस आर। अब मैंने कहा यार इस वाले पार्ट का मोमेंट ऑफ इनर्शिया कितना है प्यारे बच्चों, आई वन, और इस वाले पार्ट का इस एक्सिस के अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या है, आई टू। तो अब आपसे ये पूछ रहा है कि यार ये जो आई वन है, इस I one का इस आई से क्या रिश्ता होगा? क्या ये I one, हाँ प्यारे बच्चों आई बाई टू से बड़ा होगा, क्या ये I one I by two से प्यारे बच्चों छोटा होगा? क्लियर है, है ना। और इसी तरह से ये आर के अबाउट भी कह रहा है, क्लियर है। तो ये बेसिकली हमें, अ, अब थोड़ा सा इसके कंपैरिजन को करना है, बाकी पार्ट्स तो हम अपने आप कर लेंगे, पहले हम इस वाले पार्ट की बात करते हैं प्यारे बच्चों। तो the moment of inertia of this plate P Q R, आशा करता हूँ सब बच्चों को दिखाई दे रही है। तो जब मुझे पता है यार ये पूरा का पूरा जो सिस्टम है, इस पूरे सिस्टम का जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया है वो आई है, क्या ये I one I to का सम है? यस सर। तो मैं कह सकता हूँ कि this I is equals to I one plus I two, क्योंकि भाई दोनों को ऐड करेंगे एक एक्सिस पर तो आई आ जाएगा। अब ये देखें कि क्या मोमेंट ऑफ इनर्शिया मास के डिस्ट्रीब्यूशन पे डिपेंड करता है? सर बिल्कुल सही कह रहे हैं। क्या प्यारे बच्चों किसी रिंग का मोमेंट ऑफ इनर्शिया आपने देखा, रिंग होता है उसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया ऑब्वियस है, क्या किसी डिस्क के मोमेंट ऑफ इनर्शिया से ज़्यादा होता है? बाय रिंग का कितना होता है, एम आर स्क्वायर। और प्यारे बच्चों डिस्क का मोमेंट ऑफ इनर्शिया कितना होता है, डिस्क का मोमेंट ऑफ इनर्शिया होता है M R square by two. सोचो सेम मास है, सेम रेडियस है, फर्क इतना है क्योंकि इसमें जो मास का डिस्ट्रीब्यूशन है वो एक्सिस से दूर है, इसलिए इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया ज़्यादा है और इसका कम है। अब जब मैंने ऐसे प्लेट बनाई तो जरा ध्यान से देखो बेटे, क्या इसमें जो मास है क्या वो एक्सिस से थोड़ा सा ज़्यादा दूरी पर है, जबकि इस सिचुएशन में प्यारे बच्चों जो मास है क्या वो एक्सिस के नियरर है। तो मैं कह सकता हूं इस ऑब्जर्वेशन से that I two is, uh, I one is greater than I two.
यानी कि सर इसका मास दूर हुआ तो इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया प्यारे बच्चों ज़्यादा हुआ, इसका मास पास हुआ तो इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या हुआ, कम हुआ। बस हो गया अब तो काम। क्या दोनों का सम कितना है, I is equal to क्या I one plus I two है, और यहाँ से I one I two I two से बड़ा है, तो क्या रिलेशन आ गई? यस सर, कि जो I one होगा प्यारे बच्चों क्या वो आई बाई टू से ज़्यादा होगा। क्लियर है? तो आपको थोड़ा सा क्वेश्चन को समझने में अब आसानी हुई होगी कि भाई कहना क्या चाह रहा है। तो इस तरह से प्यारे बच्चों मैं कभी-कभी मोमेंट ऑफ इनर्शिया को मास के डिस्ट्रीब्यूशन से प्यारे बच्चों देख सकता हूं। तो मैं कह सकता हूं कि इसका ऑप्शन क्या सही होगा, बताइए कौन सा सही होगा? सर इसका ऑप्शन होगा C, about P is greater than I by two. Clear है प्यारे बच्चों? बाकी ऑप्शन आप चेक करेंगे, बताएंगे क्या आंसर आने वाला होगा। चलिए बच्चों बढ़ते हैं आगे और करते हैं अगला सवाल। हाँ भाई, ये फिर एक बहुत प्यारा सा क्लासिक सा सवाल है। Square plate of mass M and H L is shown in the figure. अच्छा मैं आपको एक बात और बता दूं, Rotational Motion में दो ही तरह के सवाल सबसे ज़्यादा पूछे जाते हैं जो मेरा गैस कहता है। पहला सवाल पूछा जाता है मोमेंट ऑफ इनर्शिया के ऊपर, और प्यारे बच्चों दूसरा जो सवाल पूछा जाता है वो पूछा जाता है principle of conservation of angular momentum के ऊपर। क्लियर है ना? तो मैं ज़्यादा फोकस प्यारे बच्चों इन्हीं दो टॉपिक्स के ऊपर करने वाला हूँ। बाकी वैसे टॉर्क वगैरह पे चर्चा तो हम जरूर करेंगे, लेकिन ज़्यादातर फोकस प्यारे बच्चों इन्हीं टॉपिक के ऊपर रहने वाला है। तो इसलिए मैं चाह रहा हूँ मोमेंट ऑफ इनर्शिया की तो प्रैक्टिस आपको करा ही दूँ। तो square plate of mass M and H L as shown in the figure, the moment of inertia of the plate about the axis in the plane of the plate passing through one of its vertex making an angle of 15 degree from the horizontal. इस तरह से प्यारे बच्चों आपको एक एक्सिस दी गई है और इस एक्सिस के अबाउट आपको क्या कैलकुलेट करना है, इस एक्सिस के अबाउट प्यारे बच्चों आपको इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया कैलकुलेट करना है। तो भाई अब इसके एक्सिस के अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया कैसे कैलकुलेट करेंगे? ओके, इसके लिए मैं आपको बता दूं कुछ रिजल्ट्स आपको अच्छे से याद होने चाहिए। क्या हैं वो रिजल्ट्स प्यारे बच्चों? अगर एक स्क्वायर प्लेट अगर आपको दी हो तो इस स्क्वायर प्लेट के, हाँ जी, इस सेंटर से पास होने वाली लाइन के अबाउट जो प्लेन के परपेंडिकुलर है, हाँ जी, इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया होता है प्यारे बच्चों M L square by six. हाँ जी, इसके यहाँ से M L square by twelve, यहाँ से M L square by twelve. Clear है प्यारे बच्चों? और इसको कमाल की बात यह, इसकी कोई भी डायगोनल जो सेंटर ऑफ मास से पास हो रही हो, इसके अबाउट भी मोमेंट ऑफ इनर्शिया प्यारे बच्चों M L square by twelve ही होता है। क्लियर है इसके प्लेन में। और एक और छोटी सी बात मैं आपको बता दूं क्या, कि अगर एक थ्योरम है छोटी सी, हाँ जी, इसके सेंटर से पास हो रही है कोई लाइन, इसके प्लेन में है, लेकिन वो इसका डायगोनल नहीं है, लेकिन कहाँ से पास हो रही है, सेंटर से, और ये एंगल कितना है प्यारे बच्चों, थीटा, तो भी moment of inertia M L square by twelve ही होगा। क्लियर है? चलें प्यारे बच्चों करते हैं इस सवाल को। तो ये लाइन आपको दिखाई दे रही है। अब एक काम करते हैं, यहाँ पे एक प्रॉपर्टी यूज़ करते हैं। ये रहा सेंटर, क्या इस सेंटर से पास होने वाली एक लाइन को देखते हैं जो कि इस एक्सिस के पैरेलल है, और मैंने माना कि प्यारे बच्चों इसकी डिस्टेंस इससे कितनी है, डी।
तो इस एक्सिस के अबाउट जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया होगा इस वाली प्रॉपर्टी से, क्या इसकी वैल्यू प्यारे बच्चों M L square by twelve होगी। ये बात बताइए समझ में आ रही है क्या सब बच्चों को? जहां एल किसकी साइड है, इस स्क्वायर प्लेट की प्यारे बच्चों साइड है। अब सोचो, कमाल की बात है, सर ने बताया था कि one axis must pass through the centre of mass. अगर ये आई सी ओ एम है, क्या है, अगर ये एक एक्सिस कहाँ से पास हो रही है, सेंटर ऑफ मास से प्यारे बच्चों पास हो रही है, तो क्या मैं थ्योरम ऑफ पैरेलल एक्सिस लगा सकता हूँ? लेकिन थ्योरम ऑफ पैरेलल एक्सिस लगाने के लिए क्या प्यारे बच्चों मुझे चाहिए कौन सी डिस्टेंस, ये वाली परपेंडिकुलर डिस्टेंस। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? अगर मुझे परपेंडिकुलर डिस्टेंस मिल जाए तो मैं इसके अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या कर सकता हूँ प्यारे बच्चों, कैलकुलेट कर सकता हूँ। तो आइए फटाफट से शुरुआत करते हैं, देखते हैं कैसे हम इस प्रॉब्लम को प्यारे बच्चों सॉल्व कर रहे होंगे। Is that clear? तो भाई ये रही मेरे पास वो प्लेट, इसकी वो एक्सिस, अच्छा 15 डिग्री लगना भी चाहिए, देखो ये एंगल लग रहा है 15 डिग्री, हाँ और शाबाश है, सही हो गई बात। अच्छा बेटे दूसरी एक्सिस जो मेरे पास है, क्या वो इसके सेंटर से गुजर रही है और इसके पैरेलल है, लाइक that, okay. हाँ बेटे मुझे चाहिए ये वाली डिस्टेंस, ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस, तो मेरा काम चल जाएगा। अच्छा इस एक्सिस के अबाउट सर ने भी बताया मोमेंट ऑफ इनर्शिया कितना होगा, sir M L square by twelve हो जाएगा। अच्छा बेटे एक बात बताओ, ये क्या हाफ ऑफ द डायगोनल है? Half of the diagonal, clear है? तो क्या ये एल बाई रूट टू होगा, है ना, क्योंकि पूरा का पूरा कितना है, पूरा का पूरा एल रूट टू है। भाई किसी ट्रायंगल में क्या बेटे ये एल रूट टू है, तो इसका जो आधा है क्या वो एल बाई रूट टू आ गया? बिल्कुल आ गया सर, आगे बढ़ो, मुझे तो भाई ये डिस्टेंस निकालनी है। अच्छा एक बात तो बताओ, क्या ये वाला जो एंगल है, क्या प्यारे बच्चों ये 45 डिग्री है, ये 15 है, इज दैट क्लियर? तो सर इसका मतलब आप ये कहना चाहते हैं कि ये वाला जो एंगल होगा, क्या ये वाला एंगल प्यारे बच्चों मेरे पास आ जाएगा 30 डिग्री। क्यों? क्योंकि दोनों पैरेलल लाइंस है ना भाई, ये और ये इस पे परपेंडिकुलर है ये वाला, तो इसका मतलब सर ये पूरा तो 90 हुआ ना। बोलो मेरे बच्चों, बस बात खत्म, ये 30 डिग्री आ गया। तो जरा बताओ क्या मैं ये डिस्टेंस निकाल सकता हूँ? वाह जी वाह, अब मुझे चाहिए इस एक्सिस के अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया। तो प्यारे बच्चों इस एक्सिस के अबाउट जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया होगा, क्या वो इसके अबाउट और इस डिस्टेंस का स्क्वायर कर दूंगा, तो क्या M L square by twelve plus M into, हाँ जी क्या बेटे डी परपेंडिकुलर का स्क्वायर आ जाएगा। बस बात खत्म हो गई। ये निकालना आपके लिए बच्चों वाला खेल है, मैं तो नहीं बताऊंगा कैसे आएगा ये। यार ये ट्रायंगल दिखाया दे रहा है, ये 30 डिग्री है, 90 है, क्या ये नहीं कैलकुलेट कर सकते यार तुम लोग? क्यों बेटे? बस इसकी वैल्यू पता लग जाएगी, सॉल्व करेंगे तो सॉल्व करके I will get the answer B, यानी कि प्यारे बच्चों इसका ऑप्शन बी सही होगा। तो आप देख रहे हैं कितनी इंपॉर्टेंट थ्योरम है जो हमें पता होनी चाहिए कि सेंटर से पास होने वाले लाइन चाहे वो डायगोनल हो या डायगोनल ना हो, उसके अबाउट भी मोमेंट ऑफ इनर्शिया कितना होता है प्यारे बच्चों, M L square by twelve ही होता है। आइए प्यारे बच्चों बढ़ते हैं आगे और करते हैं अगला सवाल। हाँ जी, JEE मेंस में पूछा जाने वाला सबसे बढ़िया सवाल अक्सर प्यारे बच्चों पूछा जाता है। क्या सवाल है? वही जैसे सेंटर ऑफ मास में कैविटी प्रॉब्लम्स थी, ऐसे ही प्यारे बच्चों मोमेंट ऑफ इनर्शिया में भी कैविटी प्रॉब्लम्स पर हम लोग चर्चा करने वाले हैं। विश्वास कीजिए, मतलब ये सवाल तो ऐसा है जो कई बार पूछा गया है, तो थोड़ी प्रैक्टिस करेंगे प्यारे बच्चों इस क्वेश्चन की। From a uniform circular disc of radius R and mass nine M. प्यारे बच्चों ध्यान दीजिए, मास कितना गिवन है, nine M. Okay, a small disc of radius R by three is removed. यहाँ से प्यारे बच्चों आर बाई थ्री रेडियस की एक डिस्क को क्या कर दिया गया है, रिमूव कर दिया गया है। The moment of inertia of the remaining disc about an axis perpendicular to the plane of the disc and passing through the center of mass of the disc, क्या करना है प्यारे बच्चों, आप लोगों को कैलकुलेट करना है, यानी कि इस एक्सिस के about moment of inertia calculate करना है। थोड़ा एलेबोरेट कर देता हूँ, डायग्राम बना देता हूँ थोड़ा बड़ा सा, ताकि आप लोगों की शिकायत खत्म हो जाए कि सर डायग्राम थोड़ा छोटा बना हुआ था। हाँ मेरे बच्चों, यहाँ से कितनी रेडियस की, sir R by three radius की एक डिस्क मैंने कट कर दी है। Okay, this disc is removed. Clear है प्यारे बच्चों? अब मुझसे कह रहा है इस पूरे के पूरे सिस्टम का किसके अबाउट, इस एक्सिस के अबाउट प्यारे बच्चों मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या करना है, कैलकुलेट करना है। इस क्वेश्चन में क्या होता है गलती मैं आपको बताता हूँ। आप क्या करते हैं, सारे प्रोसेस ठीक करते हैं, आपको ये भी पता है कि इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया निगेटिव लेना है, सारी बातें ठीक हैं, लेकिन आप क्या कर रहे हैं ये भूल जाते हैं कि इसमें एक्सिस कॉमन है। तो यहाँ पे एक बार जब इसको कट करते हैं तो थ्योरम ऑफ पैरेलल एक्सिस लगाना पड़ता है, है ना प्यारे बच्चों। तो दिमाग में एक बात ध्यान रखें कि moment of inertia can be added and moment of inertia can be subtracted about the same axis. यहाँ वो निगेटिव मास की तरह नहीं है, मतलब क्या कहना चाह रहा है, मतलब जब आप मोमेंट ऑफ इनर्शिया इस डिस्क का निकालेंगे तो आप क्या निकालेंगे, आप इसके अबाउट निकालोगे, यही करोगे ना, लेकिन आपको जोड़ना नहीं है, मतलब सब्ट्रैक्ट करेंगे ऐड करेंगे वो नहीं करना है, वो तब करना है जब इसकी और इसके एक्सिस प्यारे बच्चों एक हो जाए, बस। बाकी तो इसमें कोई विशेष लॉजिक नहीं है इस क्वेश्चन के अंदर। तो आइए फटाफट से प्यारे बच्चों उसका सॉल्यूशन देखते हैं। सबसे पहला काम, इस वाली जो कैविटी यहाँ पर क्रिएट हुई है उसका प्यारे बच्चों मास कैलकुलेट करते हैं। और उसका मास कैलकुलेट करने के लिए चूंकि आपको सबसे पहले यूनिफॉर्म सर्कुलर डिस्क की रेडियस are और मास नाइन एम दिया है, तो सबसे पहले डिफाइन करते हैं density. Yes, the density that sigma is m upon, yes, m या 9m sir, 9m upon क्या बेटे पाई आर का स्क्वायर। क्लियर है? तो जो बड़ी डिस्क है, इस बड़ी डिस्क का मास पहले विदाउट कैविटी निकालते हैं, है ना बेटे, बिना कैविटी के कंप्लीट डिस्क का मास। तो कंप्लीट डिस्क का जो मास होगा बिना कैविटी के, क्या प्यारे बच्चों वो होगा सिग्मा इंटू, हाँ जी, पाई आर का स्क्वायर। तो बेटे सिग्मा की value nine M upon pi r square into pi r का स्क्वायर। क्लियर है? तो ये नाइन एम है जो कि आपको दिया भी गया है। ये मैंने इसलिए किया था कि थोड़ा सा एक बार प्रैक्टिस करें यार, इस तरह से मास अपने को निकालना है। अब मुझे कैविटी का मास निकालना है, तो कैविटी का मास कैसे निकालेंगे? कैविटी का मास निकालेंगे सिग्मा इंटू, हाँ बेटे, pi r square by nine. Clear है? चलिए सिग्मा की वैल्यू यहाँ से पुट कर सकता हूँ nine m upon pi r square. तो क्या nine m upon pi r square into pi r square upon nine, nine से नाइन कैंसिल हो गया भाई, पाई आर स्क्वायर से पाई आर स्क्वायर कैंसिल हो गया, तो डेटा सेट हो रहा है, यानी कि इसका मास कितना आएगा प्यारे बच्चों, इसका मास m आ जाएगा। बस अब तो क्या करना है, ध्यान से देखते हैं फटाफट से, क्या इस कैविटी का मास प्यारे बच्चों m है, इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया, रेडियस कितनी है आर बाई थ्री, तो इसका जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया आई होगा क्या बेटे वो one by two m r square से क्या वन बाई टू, हाँ जी एम तो एम ही था, रेडियस हो गई आर बाई थ्री का स्क्वायर, ये इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया आ गया। लेकिन आप समझें ध्यान से प्यारे बच्चों, हमें निकालना किसके अबाउट है, हमें निकालना है सर इस एक्सिस के अबाउट, क्योंकि सर ने कहा था M I can be added और subtracted about the same axis. तो प्यारे बच्चों इसके सेंटर से यहाँ तक की डिस्टेंस कितनी है सर, यहाँ तक की डिस्टेंस है टू आर बाई थ्री। तो इसके अबाउट डिस्क का, कौन से वाले डिस्क का, स्मॉल एम वाले, एम मास वाली डिस्क का जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया होगा प्यारे बच्चों वो होगा, हाँ जी, one by two m into r by three का स्क्वायर प्लस एम इंटू क्या बेटे टू आर अपॉन थ्री का होल स्क्वायर। क्लियर है? तो इससे मेरे पास क्या आ जाएगा, इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया इसके अबाउट आ जाएगा। अब क्या करना है, ऑलरेडी जो बड़ी डिस्क थी, क्या इस बड़ी डिस्क का मोमेंट ऑफ इनर्शिया इसके अबाउट आई कितना था प्यारे बच्चों, सर ये था मेरे पास m r square by two. Clear है? एम की जगह नाइन एम भाई, है ना, एम की जगह कितना प्यारे बच्चों नाइन एम आ जाएगा। बस अब तो नेट मोमेंट ऑफ इनर्शिया लिखना है, तो आई ऑफ, हाँ जी, लार्ज डिस्क और बेटे कैविटी है तो प्लस की जगह माइनस कर देंगे, किसको, इस आई ऑफ दिस मास को। क्लियर है? यस। तो प्यारे बच्चों लार्ज डिस्क का मोमेंट ऑफ इनर्शिया कितना था sir, that was nine m R square by two minus, हाँ जी, क्या one by two M R by three का square plus M into two R by three का होल स्क्वायर। क्लियर है प्यारे बच्चों? तो इस तरह से अब मैं क्या करूँगा, इस पूरी इक्वेशन को सॉल्व करूँगा और सॉल्व करके मेरे पास ये आंसर आ जाएगा। मैं आपसे एक बात फिर प्यारे बच्चों शेयर करना चाहता हूँ, गलती नहीं करनी है। मोमेंट ऑफ इनर्शिया इसका किसके अबाउट चाहिए, इसी के अबाउट चाहिए। तो we have to apply what that theorem of parallel axis over there. आशा करता हूँ प्यारे बच्चों समझ में आ गया होगा। इसके ऊपर एक क्वेश्चन कहीं ना कहीं आपको जरूर मिलेगा, आपको उसको सॉल्व करना है और मुझे उसका आंसर प्यारे बच्चों कमेंट बॉक्स में शेयर करना है। चलिए प्यारे बच्चों बढ़ते हैं आगे और करते हैं अगला सवाल। हाँ प्यारे बच्चों आइए करते हैं अगला सवाल। आप यहाँ पे देख रहे हैं, बिल्कुल देखो भी पेपर में पूछा गया सवाल है। अब आप ये सोच लीजिए कि आपकी स्किल्स कितनी बढ़िया होनी चाहिए, है ना। आप फंडामेंटल से ही जूझ रहे हैं, हम तो, हमें तो फंडामेंटल ही पढ़ा दो, फंडामेंटल ही पढ़ा दो, और पेपर इंतजार कर रहा है क्या आप लोगों का? ये क्वेश्चन इस बात का प्यारे बच्चों प्रमाण है। आइए जरा ध्यान से देखें। Seven identical circular planar disc, आहा okay, each of mass m and radius r are welded symmetrically as shown. The moment of inertia of the arrangement about the axis normal to the plane and passing through point P. प्यारे बच्चों P पॉइंट के अबाउट एक एक्सिस है, इस एक्सिस के अबाउट आपको क्या करना है, इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया कैलकुलेट करना है। ये रहा भाई, ए इस एक्सिस के अबाउट आपको इसका प्यारे बच्चों मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या करना है, कैलकुलेट करना है। हम्म, तो एक काम करते हैं, क्यों ना सेंटर ऑफ मास के अबाउट ए ये कैलकुलेट कर लूँ, इसे कहूँ आई सी ओ एम, क्योंकि ये पूरे सिस्टम का सेंटर ऑफ मास होगा। और क्या प्यारे बच्चों इसकी यहाँ से यहाँ तक डिस्टेंस कितनी हो गई, क्या थ्री आर हो गई, क्या इसको मैं I P कह दूँ, है ना। तो क्या थ्योरम ऑफ पैरेलल एक्सिस लगा दूंगा। और क्या है यार, that I P is equals to yes I C O M, I C O M of the system, of the system, हाँ बेटे, प्लस एम, एम या सेवन एम, सर पूरे सिस्टम का मास तो सेवन एम है, तो क्या सेवन एम इंटू क्या बेटे थ्री आर का स्क्वायर। क्लियर है? physics तो समाप्त हो गई। आप कहते हो तो सॉल्व करो, नहीं तो खुद कर लोगे क्या? चलो मैं ही बता देता हूँ, दो मिनट का काम है। हाँ बेटे, इस वाली एक डिस्क का, इस वाली एक डिस्क का जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया होगा, हाँ जी सेंटर वाली का, क्या इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया लिख सकता हूँ M R square by two.
क्लियर है प्यारे बच्चों? और इसके साथ वाली ये जो एक दूसरी डिस्क है, क्या इसका इसके अबाउट कितना होगा? सर ये होगा M R square by two. क्या बेटे इसकी यहाँ से जो डिस्टेंस होगी क्या वो आर आर कितनी हो जाएगी? टू आर हो जाएगी। तो क्या इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया इसके अबाउट, हाँ जी, तभी तो जाके आई सी एम वाला रायता पूरा होगा। तो इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया इसके अबाउट है ना भाई, इसको डिस्क टू कह दूँ तो डिस्क टू का मोमेंट ऑफ इनर्शिया होगा sir M R square by two plus M into two R का होल स्क्वायर। तो यह आ जाएगा M R square by two plus four M R का स्क्वायर। क्लियर है? तो ये मेरे पास कितना आ गया सॉल्व करके, यहाँ से अगर मैं ध्यान से देखूँ प्यारे बच्चों तो it comes out to be, हाँ जी, nine M R square by two. लेकिन ये किसका है? ये एक का है। क्या ऐसी ऐसी कितनी है सर? ऐसी ऐसी हैं छः। कितने प्यारे बच्चों? छः। तो फाइनली जो आई सी ओ एम होगा that I C O M is equals to centre वाली, सेंटर वाली का कितना sir? M R square by two, हाँ बेटे, प्लस ये कितना sir? Six time nine by two M R का स्क्वायर। हाँ जी, क्लियर है, बस मज़ा आ गया। इसकी वैल्यू उठा के यहाँ रख देंगे, इसको प्यारे बच्चों सॉल्व कर देंगे और सॉल्व करके मेरे ख्याल से इसका आंसर ए आना चाहिए, one eight one by two M R square would be its answer. Clear है प्यारे बच्चों? तो देखिए भैया एफर्ट करते रहेंगे तो काम हो जाएगा। इसलिए कहते हैं कि यार सेंटर ऑफ मास के अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया पता होना प्यारे बच्चों बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। क्लियर है? अच्छा, एक छोटी सी मैं आपको और बढ़िया सी बात मुझे याद आ रही है, थ्योरम ऑफ पैरेलल एक्सिस से ये पता लगता है कि जो I about centre of mass होता है प्यारे बच्चों वो मिनिमम होता है। समझ रहे हैं? यानी कि अगर ये कोई रिजिड बॉडी है और इस रिजिड बॉडी की ये एक्सिस है जो कहाँ से पास हो रही है, जो इसके सेंटर ऑफ मास से पास हो रही है, और इसके बराबर में कोई दूसरी पैरेलल एक्सिस हो जिसके अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या है, वन। तो यार आप सभी जानते हैं इसके about moment of inertia minimum होगा। क्यों? क्योंकि इसमें कुछ लिखोगे तो कुछ ऐड करोगे ना, तो ये तो ज़्यादा ही होगा। तो सबसे कम मोमेंट ऑफ इनर्शिया किसके अबाउट होता है? आई सी ओ एम के अबाउट होता है। ये क्यों बता रहे हो तुम्हें पता है? इसमें एक खास बात बताता हूँ तुम्हें। इसकी सबसे खास बात यह है प्यारे बच्चों कि अगर कभी सेंटर ऑफ मास को लोकेट करना हो तो D I by D X निकाल करके जीरो कर दोगे तो समझ में आया आपको वो एक्स मिल जाएगा जिस पर मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या होगा, मिनिमम, और वही होगा सेंटर ऑफ मास। पता नहीं सर क्या बकवास कर रहे हैं, देख लो किसी को समझ में आया तो ठीक है, नहीं तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। चलो प्यारे बच्चों बढ़ते हैं आगे और करते हैं अगला सवाल।
हसरतें दिल में दबाने से क्या होगा, सिर्फ एक बार होठ हिला कर तो देखो, और सिमट आएगा आसमां आगोश में तुम्हारे, चाहत की बाहें फैला कर तो देखो, और निगाहों से निगाहें मिला कर तो देखो, नए लोगों से रिश्ता बना कर तो देखो। हालांकि प्यारे बच्चों, अब हम आप नए नहीं हैं, बहुत दिनों से आपका हमारा कांटेक्ट हो चुका है। मेरा आपसे यही कहना है कि प्लीज़ सब्सक्राइब करें और जो हमारा बेल आइकन है प्यारे बच्चों उसको हिट करें, क्योंकि कहीं ना कहीं जो रिक्वेस्ट आप लोगों के हमें मिलती हैं कमेंट्स के माध्यम से, उसमें हम ये चाहते हैं कि जो भी आपकी रिक्वेस्ट आ रही है उनको अपडेट करें। जो टॉपिक आपके छूट गए हैं वो टॉपिक आपको कहीं ना कहीं जरूर दें, तो वो टॉपिक आपको प्रोवाइड करने के लिए आपको इन्फॉर्मेशन कैसे कहीं ना कहीं मिले, तो आपको किसी से पूछने की जरूरत नहीं है। Just to subscribe the channel, okay? Subscribe करें और बेल आइकन को हिट करें। Thank you. हाँ प्यारे बच्चों, अगला सवाल देखते हैं। From a solid sphere of mass m and radius r, a cube of maximum possible volume is cut. Okay, हाँ प्यारे बच्चे, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन से थोड़ा सा डेप्थ पता लगता है आपको, कंपटीशन का रियल में अंदाजा होता है, है ना। तो moment of inertia of the cube about an axis passes through its centre and perpendicular to the one of its face, क्या करना है प्यारे बच्चों, कैलकुलेट करना है। इसको करने से पहले आपको कुछ बातें पता होनी चाहिए स्टूडेंट्स, क्या कि अगर प्यारे बच्चों ये कोई क्यूब है, है ना भाई, क्या है प्यारे बच्चों, ये अगर कोई क्यूब है तो इस क्यूब के ये जो यहाँ से पास होने वाली एक्सिस जो आप देख रहे हैं, है ना, मान लो मैं तुमसे कहूँ यार ये वाली साइड कितनी है ए, ये वाली साइड कितनी है बी, और ये वाली साइड कितनी है सी। तो बेटा आपको अगर ये इसके सेंटर से पास होने वाली एक्सिस यहाँ पे मिल जाए तो इस एक्सिस के अबाउट, अच्छा इसको क्यूब बना दे, तो मैं क्यूब बोल रहा हूँ ना, तो एक काम करते हैं सारी साइड क्या कर देते हैं, ए कर देते हैं, ठीक है ना। तो प्यारे बच्चों इसका इस एक्सिस के अबाउट जो इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया होगा इसके अबाउट, इसका बड़ा अच्छा तरीका होता है कि इसको ऐसे करके ऐसे पिचका देते हैं। तो पिचकाने पे क्या बनेगी सर, पिचकाने पर ये बन जाएगी मेरे पास एक इस तरह की प्लेट। हाँ जी, ये प्लेट बन गई, हो गया अपना तो काम। इसके अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया कितना होता है सर, इसके अबाउट आपने बताया था M A square by six होता है प्यारे बच्चों। कितना होता है, M A square by six. Clear है, ए बराबर बी बराबर सी हो जाएगा, तो M A square by six से मोमेंट ऑफ इनर्शिया आ जाएगा। क्लियर है। अब क्वेश्चन देखो क्या कहना चाह रहा है, है ना। क्वेश्चन में प्यारे बच्चों आपसे ये कह रहा है कि भाई ये एक स्फीयर है और इसमें से हमने क्यूब कट की और जिसका वॉल्यूम क्या है मैक्सिमम। तो जरा सोचो अगर इसमें से आप एक क्यूब कट करेंगे जिसका वॉल्यूम मैक्सिमम हो, तो भाई मैक्सिमम वॉल्यूम की क्यूब तो तब मिलेगी प्यारे बच्चों जबकि इसका जो डायगोनल है, क्या है इसका डायगोनल, उस डायगोनल की जो लेंथ है वो स्फीयर के इस कोने से उस कोने तक जा रही हो, यानी कि मैक्सिमम ये टू आर डिस्टेंस कवर कर रही हो। Are you getting my point? तो प्यारे बच्चों अगर क्यूब की साइड कितनी है, थ्री डी में है, ध्यान रखिए। अगर क्यूब की साइड कितनी है एक्स, तो क्या इसका क्यूब का जो डायगोनल होता है, क्या प्यारे बच्चों वो होता है एक्स रूट थ्री, तो that x root three must be equals to two R. बस लॉजिक, सवाल खत्म। एक्स की वैल्यू कितनी आ गई प्यारे बच्चों? सर एक्स की वैल्यू आ गई है two R by root three. Clear हो गई बात? आपको क्यूब की साइड पता लग गई है। अब बताओ भाया, इस एक्सिस के अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया कितना आया? तो इस एक्सिस के अबाउट प्यारे बच्चों जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया होगा, क्या वो M A square by six लिख सकता हूँ? हो गया मेरा काम। यहाँ पर ए की जगह पे एक्स आ जाएगा भाई, है ना प्यारे बच्चों? यस, क्योंकि यहाँ पे एक्स ए के बराबर है, तो मैं लिख सकता हूँ यहाँ से m x square by six. और रही बात मास की, तो अगर हम लोग मास की बात करें प्यारे बच्चों, तो आपको सॉलिड स्फीयर का मास कितना दिया है एम, तो आपको उस क्यूब का मास भी क्या करना होगा, कैलकुलेट करना होगा, क्योंकि आपको डेंसिटी कहाँ से मिलेगी, आपको डेंसिटी मिलेगी स्फीयर की यहाँ से। तो इतना आसान काम नहीं है भाई, है ना, मेहनत अच्छी खासी है। जरा देखो ये स्फीयर, सबसे पहले बेटे डेंसिटी निकालो, क्या एम अपॉन, यस सर, क्या बेटे four by three pi R cube से, क्या three M upon four pi R cube से प्यारे बच्चों डेंसिटी आ जाएगी। क्लियर है? अब भाई जो क्यूब है उसके वॉल्यूम से भाई इसको मल्टीप्लाई करो, तब जाके आपके पास किसका मास आएगा, तब जाके आपके पास क्यूब का मास आएगा। तो mass of the cube is equals to कितना होगा भाई, mass of the cube, mass of the cube होगा बेटे rho into its volume, that is x cube. Clear है? तो यहाँ से प्यारे बच्चों लिख सकता हूँ रो इंटू एक्स की वैल्यू कितनी आ रही है यहाँ से sir, two R by root three, तो क्या two R by root three का प्यारे बच्चों क्यूब आ जाएगा। ये आपके पास आ गई है क्या, मास ऑफ द क्यूब. इसको उठा करके भाई कहाँ रख दूंगा, यहाँ रख दूंगा, तो मेरे पास आंसर आ जाएगा कितना, four M R square upon कितना, nine root three pi. Clear है ना भाई? तो ये मास ऑफ द क्यूब भी हमें प्यारे बच्चों क्या करना होगा, आइडेंटिफाई करना होगा। क्लियर है? आइए बढ़ते हैं आगे और करते हैं कोई और सवाल। हाँ प्यारे बच्चों, angular momentum of a particle rotating with a central force is constant due to. भाई प्यारा सवाल है, है बहुत आसान। सेंट्रल फोर्स वर्ड प्यारे बच्चों यूज़ किया गया है यहाँ पे टर्म, तो आपसे पूछ रहा है एक constant force, constant linear momentum, zero torque और कांस्टेंट टॉर्क। भाई एक्चुअल में प्यारे बच्चों देखो, अगर मान लो जैसे मैं आपसे बताऊं कि अगर सन के अबाउट, हाँ जी, कौन चक्कर लगा रही है भाई, अगर प्यारे बच्चों अर्थ चक्कर लगा रही है तो इसका जो फोर्स है क्या वो G M one M two upon R square है। क्लियर है ना प्यारे बच्चों? तो जो आर के फंक्शन वाले फोर्स हैं, इन फोर्सेस को हम क्या बोलते हैं, सेंट्रल फोर्सेस बोलते हैं, जो हमेशा एक पर्टिकुलर पॉइंट की तरफ क्या करते हैं प्यारे बच्चों, इंडिकेट करते हैं। और इनका आर क्रॉस एफ हमेशा क्या होता है, ज़ीरो होता है। ये बड़ी खास बात होती है कि किसी फोर्स के सेंट्रल होने के लिए, है ना, उसका आर क्रॉस एफ क्या होता है, जीरो। तो नाम से ही पता लग रहा है यहाँ तो क्या जीरो हो गया, R cross F zero. R cross F zero मतलब टॉर्क जीरो, और टॉर्क जीरो तो मैं क्या कह सकता हूँ, अगर टॉर्क जीरो है तो इसका मतलब yes that angular momentum can be conserve, है ना। तो वो कह रहा है that angular momentum of the particle is conserve. तो एक इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है कि भाई आर क्रॉस एफ यानी कि क्या होना चाहिए प्यारे बच्चों, जीरो। अच्छा, कमाल की बात यह है जितने भी इस तरह के सवाल हैं, यानी कि जिसमें कोई भी पार्टिकल चाहे सर्कुलर पाथ में घूम रहा हो प्यारे बच्चों, चाहे इलिप्टिकल पाथ में घूम रहा हो, क्योंकि इलिप्टिकल पाथ में भी अगर पार्टिकल घूमेगा तो जो फोर्स है वो ऐसे लग रहा होगा, और सोचिए जो आर वेक्टर है प्यारे बच्चों वो इस तरह से एक्ट कर रहा होगा। तो इन सारे केसेस में टॉर्क क्या होता है प्यारे बच्चों, जीरो हो, चाहे इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस के चारों तरफ घूम रहा हो, चाहे अर्थ सन के चारों तरफ घूम रही हो, कोई भी इस तरह का मोशन है तो उस सिचुएशन में ये जो फोर्सेस होते हैं लाइन ज्वाइनिंग के अलोंग लगते हैं। ये लाइन ज्वाइनिंग के अलोंग लगने वाले फोर्स का इस पॉइंट के अबाउट प्यारे बच्चों टॉर्क क्या होता है, जीरो। और जब टॉर्क जीरो होता है तो मैं कह सकता हूँ कि इसका एंगुलर मोमेंटम क्या रहता है, कंजर्व। तो इसका मतलब इसका कौन सा ऑप्शन सही होगा प्यारे बच्चों, इसका ऑप्शन सी सही होगा। अच्छा, एक बात आप देख रहे हैं लीनियर मोमेंटम तो हो ही नहीं सकता, क्यों? क्योंकि वेलोसिटी की डायरेक्शन कंटिन्यूसली क्या हो रही है, चेंज हो रही है। कांस्टेंट फोर्स है ही नहीं क्योंकि फोर्स की डायरेक्शन भी कंटिन्यूसली चेंज हो रही है। और बात करते हैं कांस्टेंट टॉर्क, नहीं भाई, जीरो टॉर्क ही पॉसिबल होगा। चलिए प्यारे बच्चों बढ़ते हैं आगे की तरफ। और आप ध्यान रखना कहीं भी कोई भी ऐसी सिचुएशन हो तो आप डायरेक्ट एंगुलर मोमेंटम कंजर्वेशन लगा सकते हैं। इसलिए मैं आपको बताऊं कि जब आप एपोगी पैरेगी पढ़ते हैं, यानी कि जब पार्टिकल यहाँ होता है, मान लीजिए इसकी वेलोसिटी we one, ये है आर वन, ये है we to प्यारे बच्चों, और ये क्या है are to. Particle का मास कितना है एम, तो आप यहाँ क्या करते हैं, M V one R one बराबर M V two R two, simple angular momentum, तो वी वन आर वन बराबर वी टू are to आप प्यारे बच्चों इसमें अप्लाई करते हैं, करते हैं कि नहीं करते हैं? तो इसलिए कर पा रहे हैं एंगुलर मोमेंटम कंजर्वेशन क्योंकि फोर्सेस का नेचर सेंट्रल है। क्लियर है? आइए बढ़ते हैं प्यारे बच्चों आगे की तरफ। फिर अगेन एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पे प्यारे बच्चों हम चर्चा कर रहे हैं। Bob of mass M attached to an inextensible string to the length L is suspended from a vertical support. The bob rotates in a horizontal circle with angular velocity omega. Okay, आपसे कह रहा है about the vertical, about the point of suspension, the angular momentum changes its direction but not in the magnitude. Angular momentum changes both in direction and magnitude. Angular momentum is conserved. Angular momentum changes in magnitude but not in direction. भाई कितनी बार ये सवाल अलग-अलग तरह से प्यारे बच्चों पूछा गया है। आइए पहले तो मैं आपको इस क्वेश्चन का मतलब बताता हूँ कि इसमें कह क्या रहा है और फिर प्यारे बच्चों उसके बारे में आपसे चर्चा करता हूँ। हाँ जी, क्या प्यारे बच्चों मैं जानता हूँ कि P बराबर एम वी होता है। चलो सर डन करते हैं। तो क्या मोमेंटम की डायरेक्शन वही होगी जो प्यारे बच्चों वेलोसिटी की डायरेक्शन होगी? इसी से एनालॉजी रखते हुए क्या L is equals to I omega होना चाहिए। जो काम M का है वो I का है, जो V का है वो ओमेगा का है, जो P का है वो किसका है, L का। और प्यारे बच्चों इस L की डायरेक्शन एक्चुअल में ओमेगा की डायरेक्शन में होनी चाहिए, तभी ये रिलेशन प्यारे बच्चों वैलिड है, अदरवाइज ये वैलिड नहीं है क्योंकि इसके और इसके डायरेक्शन अलग-अलग नहीं हो सकती है। क्लियर है? अच्छा ध्यान से सुने, अगर मैं कहूं कि ये एक पार्टिकल सर्कुलर पाथ में रोटेट कर रहा है जिसका प्यारे बच्चों मास कितना है m और इसकी वेलोसिटी v इनवर्ड है और इसकी रेडियस कितनी है r। क्लियर है? तो इसका इस पॉइंट के अबाउट जो कि इसके प्लेन में है और इसके सेंटर से पास कर रहा है, इसके अबाउट जो इसका एंगुलर मोमेंटम होगा प्यारे बच्चों वो एम वी आर होता है। क्या होता है? एम वी आर। और इस एम वी आर को अगर दूसरे शब्दों में लिखूं तो जब ये इस सेंस ऑफ रोटेशन में घूम रहा है तो उसका ओमेगा भी इधर की तरफ है, तो यानी कि सर मैं कह सकता हूं कि इसको मैं L is equals to I omega से M R square by two into omega भी लिख सकता हूं। क्लियर है प्यारे बच्चों? ये कहानी तो मुझे समझ में आती है, लेकिन अगर मान लो मैं तुमसे कहूँ यार ये वाला पॉइंट यहाँ ना हो करके यहाँ आ जाए, यानी कि ये पॉइंट इसके प्लेन से बाहर हो जाए, तो क्या इस पॉइंट के अबाउट अब जब मैं इसका एंगुलर मोमेंटम वेक्टर लिखूंगा तो ध्यान देना बेटे, पहले मैं लिख रहा था इस ओ पॉइंट के अबाउट, अब मैं किसके अबाउट लिख रहा हूँ, लिख रहा हूँ पी पॉइंट के अबाउट। बेटे बहुत लोग अलग-अलग तरह से बताते हैं, सबके बताने का तरीका अलग है, है ना, मेरा भी तरीका डिफरेंट है बताने का। तो आइए फटाफट से देखें, ये P है तो क्या प्यारे बच्चों इस P के लिए ये कौन सा वेक्टर है, R, V क्रॉस यानी कि अंदर की तरफ, तो V इधर R वेक्टर इधर, तो R क्रॉस V से प्यारे बच्चों जो एंगुलर मोमेंटम वेक्टर होगा इसकी डायरेक्शन ऐसे आ जाएगी। तब जबकि ये पॉइंट इसके प्लेन से बाहर है, तब जबकि ये वाला पॉइंट इसके प्लेन से बाहर है। आप देख रहे हैं। अच्छा जब ये यहाँ था तो जो डायरेक्शन देखो ये ऐसे रोटेट कर रहा है, तो उस केस में ये कौन सा वेक्टर है, आर। थोड़ा पेशेंस रखिए, इसलिए करा रहा हूँ, कई बार पूछा जा चुका है सवाल। ये आर वेक्टर है प्यारे बच्चों, ये वी वेक्टर, तो देखो ये एल वेक्टर की डायरेक्शन है। तो क्या इस सिचुएशन में ये रहा आपका एल वेक्टर, लेकिन जरा सोचो इस सिचुएशन में ये आपका एल वेक्टर ही है। जब ये पार्टिकल यहाँ पहुंचेगा प्यारे बच्चों तो इसकी वेलोसिटी डॉट होगी, डॉट होगी तो क्या इस सिचुएशन में ये आर वेक्टर होगा? क्या वेलोसिटी इधर है, क्या आर वेक्टर प्यारे बच्चों इधर है? तो इसकी जो डायरेक्शन है क्या उस समय एल वेक्टर यहाँ होगा? तो यही बस सवाल है छोटा सा। और अगर आप ध्यान से देखें तो यार ये एक तरह से कॉनिकल पेंडुलम ही होता है रिवर्स में। लो ऐसा करते हैं, ऐसा बना लेते हैं, ए, ये बन गया कॉनिकल पेंडुलम लाइक दैट। अब इस कॉनिकल पेंडुलम में ये वो पॉइंट है जिसके अबाउट वो आपसे पूछ रहा है, कह रहा है पॉइंट ऑफ सस्पेंशन के अबाउट बताओ। तो जब पॉइंट ऑफ सस्पेंशन के अबाउट बताना है, मास एम है प्यारे बच्चों और वेलोसिटी है सपोज यहाँ पर डॉट, डॉट मतलब बाहर की तरफ, क्लियर है। ये कौन सा वेक्टर है sir? This is L vector जिसे मैं आर कहता हूं। तो आर वेक्टर कहाँ है प्यारे बच्चों? सर आर वेक्टर है इधर, ए इधर, वेलोसिटी वेक्टर है इधर। तो क्या R cross V, R cross V से, yes this is the direction of what, L vector. और जब ये पार्टिकल यहाँ पहुंचेगा तो क्या ये वेलोसिटी होगी? ये वेलोसिटी होगी प्यारे बच्चों। तो इस सिचुएशन में क्या ये वाला वेक्टर आर होगा? वी कहाँ है? ये इधर, ये इधर। ध्यान से समझिए, ये वी, ये आर, आर से वी की तरफ, आर से, थोड़ा टफ है समझना लेकिन प्लीज़ ट्राई ज़रूर करें, समझने की कोशिश करें। अब भाई आता है तो बताना तो पड़ेगा ना, कई बार मैं सोच रहा था इस कंसेप्ट पे चर्चा करेंगे। तो प्यारे बच्चों देखो इस सिचुएशन में this would be the direction of L vector. तो समझें क्या एल वेक्टर क्या कर रहा है, कंटिन्यूसली डायरेक्शन चेंज कर रहा है। अब इसको ऐसे समझूंगा तो आसान लगेगा। जरा देखो क्या इसमें एल वेक्टर की डायरेक्शन देखो बेटे चेंज हो रही है, पहले इधर थी अब इधर है। लेकिन जरा सोचो अगर यही पॉइंट इसके प्लेन में होता है, यानी कि एंगुलर मोमेंटम अगर मैं इसी पॉइंट के अबाउट लिखता इसके अबाउट, तो ये केवल एक डायरेक्शन में आता, जैसे यहां पे आ रहा है। ये डायरेक्शन किसकी है? ये एल की डायरेक्शन है। जबकि यहां पर एल वेक्टर की डायरेक्शन देख रहे हैं आप कंटिन्यूसली प्यारे बच्चों चेंज हो रही है। तो अगर पॉइंट कभी भी प्लेन से बाहर आ जाए तो उस सिचुएशन में एंगुलर मोमेंटम की डायरेक्शन क्या होती है प्यारे बच्चों, चेंज। और मैं अपनी उस बात पे भी चर्चा करने वाला हूं किस पर, कि इस सिचुएशन में सोचो ओमेगा तो पार्टिकल का प्यारे बच्चों यही होगा, तो एल की जगह हम क्या करते हैं, एल जेड को यूज करते हैं, क्योंकि सर ने बताया था अभी अभी जो डायरेक्शन P की है क्या वही V की है, इसलिए जो डायरेक्शन L की है वो वही होगी जो ओमेगा की होगी। So we take that component L Z. अब हम देखें हमसे पूछा क्या गया है। आइए फटाफट से प्यारे बच्चों इस कंसेप्ट के बाद एक बार इस क्वेश्चन पे चर्चा करते हैं, देखते हैं कैसे समझ में आता है। A bob of mass m attached to an inextensible string of length L is suspended from a vertical support. The bob rotates in a horizontal circle with angular speed omega about the vertical, about the point of suspension, about the point of suspension. यानी कि सर इसका मतलब आप इस वाले डायग्राम की बात कर रहे हो और ये है वो पॉइंट ऑफ सस्पेंशन। क्लियर है प्यारे बच्चों? तो इस पॉइंट ऑफ सस्पेंशन के अबाउट आपसे पूछ रहा है क्या, angular momentum changes in its direction but not in magnitude. Yes, correct. Angular momentum का मैग्नीट्यूड तो कांस्टेंट रहता है, लेकिन क्या प्यारे बच्चों इसकी डायरेक्शन एल वेक्टर की चेंज होती रहती है? यस सर, तो मैं कह सकता हूं ये होगा। Angular momentum changes both in direction and magnitude. No, angular momentum is conserved, angular momentum changes in magnitude but not in direction. तो आप समझदार हैं, आराम से इसके ऑप्शन चूज कर सकते हैं और आशा करता हूं ये पॉइंट भी प्यारे बच्चों आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। क्लियर है? तो क्या आंसर है इसका? इसका आंसर है प्यारे बच्चों ए, जो मैं आपसे कह रहा था क्या, कि इसका मैग्नीट्यूड क्या होता है, इसका मैग्नीट्यूड कांस्टेंट होता है, लेकिन ये एल वेक्टर कंटिन्यूसली अपनी डायरेक्शन क्या करता रहता है, चेंज करता रहता है। क्लियर है? आइए प्यारे बच्चों बढ़ते हैं आगे। हाँ प्यारे बच्चों बढ़ते हैं आगे। A particle of mass m is moving along the side of a square of side A with a uniform speed v in the xy plane as shown in the figure. तो आपसे कह रहा है which of the following statement is false. Please question में को पढ़ते समय भावुक ना हो, इनकरेक्ट और फॉल्स पे आप जरूर ध्यान दें, है ना। तो क्या कह रहा है क्वेश्चन में, फॉल्स कह रहा है। प्लीज इस बात पे प्यारे बच्चों फोकस करें। तो आपसे क्या कह रहा है, एंगुलर मोमेंटम लिखना है। तो एंगुलर मोमेंटम क्या होता है किसी पार्टिकल का? सर एंगुलर मोमेंटम होता है m, हाँ प्यारे बच्चों, r cross v। This is the expression for angular momentum of the particle. Okay प्यारे बच्चों, अच्छा अब इस वाले सवाल को देखते हैं। हाँ जी, ये है पूरा का पूरा एक फ्रेम्स जहाँ पर पार्टिकल इधर वी से मुंह मार रहा है, इधर वी से जा रहा है, फिर इधर प्यारे बच्चों वी से आ रहा है और फिर इधर वी से आ रहा है। सवाल कोई बहुत भारी तो नहीं है, लेकिन बात ये कि स्पीड बढ़िया होनी चाहिए ताकि क्वेश्चन को आप बहुत तेज़ी से प्यारे बच्चों पकड़ सके और रिजल्ट आपके देखे हुए होने चाहिए। अब सोचो ये पॉइंट क्या है, ओ। तो सबसे पहले एक काम करते हैं, एंगुलर मोमेंटम लिखते हैं। हाँ जी, पार्टिकल का किसके अबाउट, ओरिजिन के अबाउट, तब जबकि वो ए से बी की तरफ जा रहा हो। कहाँ जा रहा हो प्यारे बच्चों, ए से बी पे चेक कर लेते हैं। तो ए से बी ये रहा, हम्म, सेम जैसे टॉर्क के लिए करते थे। ये कौन सा वेक्टर है सर? ये आर वेक्टर का काम करेगा। क्या बेटे ये वाला एंगल कितना है? 45। According to the question this distance is R. तो क्या तरीका बताया था सर ने, पैरेलल अगर कभी होता है तो उसको पीछे बढ़ा दो और इस डिस्टेंस से काम चला लो। तो ये डिस्टेंस कितनी है भाई? सर ये डिस्टेंस आ जाएगी आर बाई रूट टू। तो ए बी के अलोंग जब पार्टिकल किसी we speed से जा रहा होगा तो एंगुलर मोमेंटम होगा प्यारे बच्चों about O would be simply M V R by root two. क्या क्लियर है सब बच्चों को? M V R by root two. Direction का तरीका, आर से चल करके कहाँ की तरफ, वी की तरफ हाथ घुमाएं, यानी कि ये डायरेक्शन है जो कि क्या है सर, ये अगर एक्स एक्सिस है और प्यारे बच्चों ये अगर वाई एक्सिस है तो ये डायरेक्शन होगी minus K cap. Is that clear? तो ये मेरा ऑप्शन होना चाहिए। अब जरा देखते हैं फटाफट से क्या पूछा है, फॉल्स पूछा है ना भाई। तो ये है M V by root two R K cap, R K cap when the particle is moving from A to B. ये तो यार फॉल्स आ रहा है क्यों भाई? आप देखो ना यार यहाँ से M V by root two R K cap जब particle is moving from A to B, अपना क्या आ रहा है? अपना माइनस के कैप आ रहा है या प्लस के कैप आ रहा है? अपना तो आ रहा है भाई आर क्रॉस we से माइनस के कैप, जबकि सोचो ऑप्शन में क्या दे रखा है, ऑप्शन में दे रखा है। तो बेटा ऑप्शन चेक करें, ये वाला ऑप्शन देखें, D L is equals to minus M V by root two R K cap. Yes, ये हमारा आंसर आया है, यानी कि ये सही है, लेकिन सही नहीं पूछा है उसने। कौन सा पूछा है? उसने पूछा है फॉल्स क्या होगा, समझ में आया? तो ये ऑप्शन नहीं होगा, जबकि आंसर ये है। क्लियर है? तो ऐसे प्यारे बच्चों सारे ऑप्शन चेक कर सकते हैं। तो एक बढ़िया सा कंसेप्ट है, प्रैक्टिस कर सकते हैं इस क्वेश्चन के लिए। और अगर आप कहें तो एक पॉइंट पर और थोड़ा चर्चा कर लेते हैं जिस पे प्रैक्टिस हो जाएगी। आइए चलें फटाफट से इसके बी ऑप्शन पे चर्चा करते हैं। बी में कह रहा है यार जब ये बी से सी मुंह मार रहा है, बी कहाँ है भाई? सर ये बी है और ये है प्यारे बच्चों सी। तो जब ये बी से सी जा रहा होगा तो ये इसका वेलोसिटी वेक्टर है। तो जरा सोचो इस सिचुएशन में, हाँ प्यारे बच्चों, क्या ये वाला वेक्टर मेरे पास आर वेक्टर का काम करेगा? हाँ जी, मुझे चाहिए ये वाली डिस्टेंस जो कि आर परपेंडिकुलर का काम करेगी। क्लियर है? और आर परपेंडिकुलर के लिए ये प्लस ये, ये कितना है sir? R by root two, ये कितना है ए, तो R by root two plus A, हाँ जी into M V से मेरे पास एंगुलर मोमेंटम किसके अबाउट आ जाएगा, ओ के अबाउट तब आएगा जब पार्टिकल बी से सी जा रहा होगा। और प्यारे बच्चों बात करते हैं डायरेक्शन की, तो आप देख रहे हैं ये डायरेक्शन होगी इस बार किधर की तरफ, प्लस के कैप डायरेक्शन होगी। तो भाई ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस के हिसाब से, हाँ जी, अगर मैं लिखूंगा इसका आंसर, तो इसका आंसर प्यारे बच्चों ओ के अबाउट जब पार्टिकल बी से सी जा रहा है तो ये होगा M V R by root two plus A और साथ में क्या आ रहा होगा प्यारे बच्चों, के कैप। क्लियर है? आइए ज़रा चेक करते हैं। हाँ जी सर, ये वाला जो बी ऑप्शन है यही वाला आ रहा है, इसका मतलब ये भी सही है, लेकिन क्वेश्चन में फॉल्स पूछा है तो ये हमारा आंसर नहीं होगा। बाकी आप जाने, वैसे मुझे ऐसा लगता है जैसे इसका आंसर शायद ए और सी होंगे प्यारे बच्चों। क्लियर है? यस। तो इसके जो ऑप्शंस होंगे प्यारे बच्चों वो हो जाएंगे ए और सी। चलिए बढ़ते हैं आगे और करते हैं कुछ और सवाल। हाँ जी प्यारे बच्चों, चलते चलते एक छोटा सा सवाल देखते हैं फटाफट से। Angular velocity of the body is इतने एंड द टॉर्क इज इतने। क्लियर है? आपसे क्या पूछ रहा है? रोटेशनल पावर पूछ रहा है। रोटेशनल पावर, वाओ, पावर तो क्या होता है, एफ डॉट वी होता है प्यारे बच्चों। तो रोटेशनल पावर के लिए क्या करेंगे सर, ये रोटेशनल जो पावर होगी प्यारे बच्चों उसमें यहाँ टॉर्क आ जाएगा और यहाँ ओमेगा आ जाएगा। तो क्या इन दोनों के डॉट प्रोडक्ट से काम चल जाएगा? बिल्कुल सही है। That omega is what sir, two I cap plus three J cap plus four K cap and this torque is equals to I cap plus two J cap plus three K cap. दोनों का डॉट प्रोडक्ट कर देंगे तो डॉट प्रोडक्ट से प्यारे बच्चों टू प्लस सिक्स प्लस ट्वेल्व, हाँ जी, कुल मिला करके मेरे पास आ जाएगा ट्वेंटी वॉट. है कोई ऑप्शन मार्केट में? Yes sir, that option A is the correct answer. चलिए चलते हैं आगे। प्यारे बच्चों, आपको वीडियो अगर पसंद आ रहे हैं तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और साथ ही साथ उन ज़रूरतमंद बच्चों को इसके बारे में ज़रूर इन्फॉर्मेशन दें जिनको इसकी कहीं ना कहीं आवश्यकता है। मैं जानता हूँ आपका दिल बहुत अच्छा है, आप भी दूसरों के बारे में शायद उतना ही सोचते हैं जितना ये मोशन की टीम सोच रही होगी। तो प्यारे बच्चों, इसलिए इन लेक्चर्स के जो भी लिंक्स हैं वो अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करें। विश्वास कीजिए, जितने ज़्यादा लोग जुड़ेंगे उतना ज़्यादा आप लोगों के का प्यार, स्नेह, लाइक और कमेंट्स के माध्यम से हमें प्राप्त होगा, जिससे मोशन की टीम मोटिवेटेड होगी और हम लोग दिन रात बहुत ऊर्जा के साथ प्यारे बच्चों आपके साथ काम करेंगे।
हाँ प्यारे बच्चों, करते हैं वाला सवाल। ये क्वेश्चन इक्विलिब्रियम के ऊपर बेस्ड है। वैसे तो आपने ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन किए होंगे, लेकिन ये क्वेश्चन थोड़ा सा डिफरेंट इसलिए क्योंकि इसमें हमने कुछ वेरिएशन डेवलप किए हैं क्वेश्चन के अंदर। आइए प्यारे बच्चों ध्यान से देखें, थोड़ा सा हल्का सा स्लाइटली टफ है लेकिन वैसे क्वेश्चन अच्छा है, एक नए थॉट आपको प्यारे बच्चों उसमें मिलने वाला है। चलें, a man can move on a horizontal plank supported symmetrically
As shown in the following diagram, the variation of the normal reaction on the support A. कौन से पॉइंट पर प्यारे बच्चों? इस पॉइंट ए की बात कर रहा है। क्लियर है? तो इस पॉइंट ए पर आपसे पूछा है किससे डिस्टेंस एक्स से, क्योंकि ओरिजिन देखिए यहाँ पर है, दिस इज ओरिजिन। तो आपसे क्या कह रहा है, best represented by this graph, यानी कि पहले तो नॉर्मल रिएक्शन निकालो और फिर नॉर्मल रिएक्शन निकालने के साथ प्यारे बच्चों उसका क्या बनाओ, ग्राफ बनाओ। क्लियर है? तो आइए फटाफट से देखते हैं इस क्वेश्चन को कैसे हम लोग सॉल्व करें। पहले बात तो ये समझें कि हमें गिवन क्या क्या है। तो प्यारे बच्चों ये रही आपकी प्लैंक। सबसे पहला काम, प्लैंक का वजन कुछ पता हो या ना पता हो, कैपिटल एम जी नीचे की तरफ लगा सकता हूँ। हाँ जी साहब, ये दो आपके नाइफ एजेस हैं। प्यारे बच्चों नाइफ एजेस से हमेशा नॉर्मल रिएक्शन आते हैं, तो ये एन वन हुआ, ये क्या हुआ एन टू। क्लियर है? हाँ स्टूडेंट्स, ये है x is equals to zero. और प्यारे बच्चों सपोज ये जो मैन है वो कहीं यहाँ पर है, इस जगह पर, इसका मास है स्मॉल एम, तो क्या स्मॉल एम जी डाउनवर्ड कह सकता हूँ? क्लियर है? आपसे कह रहा है प्यारे बच्चों बताइए this normal reaction N one as a function of x. Clear है? यानी कि मुझे इस नॉर्मल रिएक्शन को इस x की टर्म में बताना है। और आप देख रहे हैं जो x है वो x क्या है सर? वो x है इस वाले मैन का इस वाले पॉइंट से प्यारे बच्चों डिस्प्लेसमेंट। क्लियर है? तो चलें शुरू करते हैं इस सवाल को। इस क्वेश्चन को करने से पहले एक थ्योरम पे मैं छोटी सी चर्चा जरूर करना चाहता हूं, क्योंकि आप कहते हैं थोड़ी सी थ्योरी होनी चाहिए। प्यारे बच्चों ये एक रॉड है जो आप देख रहे हैं, क्लियर है? इस रॉड पर इधर की तरफ F फोर्स लग रहा है, इधर की तरफ ये फोर्स प्यारे बच्चों F2 लग रहा है जो कि F है, और इसके अलावा कोई चीज़ नहीं है। क्लियर है प्यारे बच्चों? तो दोनों पर फोर्स बराबर है, तो वो कह सकता हूँ कि बॉडी पर नेट फोर्स जीरो है। जब बॉडी पर नेट फोर्स जीरो होता है तो बॉडी कैसे इक्विलिब्रियम में कहलाती है? ट्रांसलेशनल इक्विलिब्रियम में कहलाती है। And when the body is in translational equilibrium, it is a theorem, then torque about any point is same. यानी कि A के, B के और C के किसी भी पॉइंट के अबाउट टॉर्क निकालेंगे, सबकी वैल्यू क्या आएगी? सेम। यानी कि मैं कह सकता हूँ क्या इस सिचुएशन से प्यारे बच्चों, it's important theorem that any point can be treated as hinge, can be treated as hinge. हाँ क्लियर है ना? यानी कि आप किसी भी पॉइंट को हिंज माने, यानी कि आप इसके अबाउट इसके अबाउट टॉर्क लिख के हमेशा क्या आएगा? सेम आएगा। चलो प्यारे बच्चों इस वाली चीज़ को अब यहाँ पे हम लोग अप्लाई करने वाले हैं। हाँ थोड़ा सा डायग्राम होच पोच हो रहा है, बिल्कुल टेंशन मत लेना, समझाऊंगा अच्छे तरीके से। हाँ प्यारे बच्चों ये मैन की पोजीशन है यहाँ पर।
क्लियर है? ये मैन यहाँ से कितने डिस्टेंस पर है, एक्स पर। ये एन वन आपको दिखाई दे रहा होगा, ये एन टू आपको दिखाई दे रहा होगा। इस क्वेश्चन का स्क्रीनशॉट ले लेना ध्यान से और लिख लेना, है ना। अच्छा बेटे, कमाल की बात ये थी कि ये जो टोटल डिस्टेंस फोर मीटर था, अगर आपने नाइफ एजेस के बीच का डिस्टेंस देखा हो तो the distance between the knife edges was, yes it was four metre, isn't it? Okay बेटा, तो इसके आधे से क्या इसकी जो डिस्टेंस होगी वो टू मीटर हो जाएगी, है ना। तो यानी कि सर आप ये कहना चाह रहे हैं कि इस सिचुएशन में ये मैन की पोजीशन एक्स पर है, ये यहाँ से एम जी, एम जी किसका है, प्लैंक का, जो उसके मिड पॉइंट से प्यारे बच्चों पास हो रहा है। क्लियर है? अच्छा, तो अब मुझे निकालना है एन वन, किसकी टर्म में, एक्स की टर्म में एन वन को निकालना होगा। तो आप जब डिस्टेंसेस देखोगे तो यहाँ से जो ये एन टू है ना, एन टू से इस मैन की पोजीशन अगर आप देखोगे ये पूरा का पूरा, ये पूरा का पूरा प्यारे बच्चों फाइव मीटर आ जाएगा। क्लियर है? तो इसमें से x माइनस कर देंगे तो फाइव माइनस एक्स आ जाएगा, मैन की पोजीशन एन टू से आ जाएगी। ये है इसका सेंटर ऑफ मास, किसका, इस प्लैंक का, ये है एन वन। और प्यारे बच्चों चूंकि सारे फोर्सेस बैलेंस हैं तो फोर्स बैलेंसिंग की इक्वेशन लिखो पहले तो, क्या एन वन एन टू और एम जी एम जी, ये आ गई आपकी पहली इक्वेशन। क्लियर है? फिर दूसरा आपको लिखना है नेट टॉर्क। एक काम करते हैं, एन वन पूछ रहा है ना, तो सारा का सारा इस एन टू को गायब कर देते हैं, तो इस पॉइंट सी के अबाउट नेट टॉर्क लिखते हैं, तो इसका खुद का कितना आ गया, जीरो। क्लियर है प्यारे बच्चों? अब इस एम जी का टॉर्क देख रहे हैं, ये इधर आ रहा है, ये कौन सी डायरेक्शन है, दिस इज एंटी क्लॉकवाइज। इस, अ, एम जी मैन के एम जी का भी किधर आ रहा है, ये भी इस डायरेक्शन में आ रहा है, और ये जो एन वन का टॉर्क है इसके अबाउट देखो वो इस डायरेक्शन में आ रहा है। तो नेट टॉर्क जीरो होने का मतलब इस एन वन के टॉर्क को ये दोनों एम जी के टॉर्क क्या कर रहे हैं प्यारे बच्चों, बैलेंस कर रहे हैं। ये होगा दिस इंटू टू, ये होगा this into five minus x, और ये होगा एन वन इंटू ये डिस्टेंस। क्या क्लियर है प्यारे बच्चों, है ना? और ये डिस्टेंस आप सभी जानते हैं फोर है, तो मेरे पास इक्वेशन आ गई N one into four is equal to M into five minus x plus twice of M G. Simplify करेंगे, देखो एन वन आ गया ये, अब यहाँ देखो इसकी पावर है वन और इसकी पावर है वन, स्ट्रेट लाइन होगा। और ये स्ट्रेट लाइन कौन से टाइप की स्ट्रेट लाइन है, this straight line is type of y is equals to minus m x plus c. तो मैं कह सकता हूँ कि इसका कौन सा ग्राफ सही होगा, इसका प्यारे बच्चों ये वाला ग्राफ सही होगा। क्यों? क्योंकि देखो ये तो क्या है, c है, और ये इसका इंटरसेप्ट यानी कि पॉजिटिव आ रहा है, और इसका जो स्लोप है प्यारे बच्चों, क्या इसका स्लोप निगेटिव आ रहा है। तो सर आप ये कहना चाहते हैं कि इसका ऑप्शन कौन सा सही होगा, इसका ऑप्शन प्यारे बच्चों बी सही होगा। क्लियर है? आइए बढ़ते हैं आगे और करते हैं अगला सवाल। हाँ जी, a rod hinged at one end is released from the horizontal position as shown in the figure. When it becomes vertical, its lower half separates without exerting any reaction at the breaking point. Then the maximum angle theta made by the hinged upper half with the vertical. करो भाई फटाफट से सॉल्व करो, एकदम से बहुत सीधा सवाल तो नहीं है प्यारे बच्चों। आइए ध्यान से देखें, क्या ये रॉड पहले ऐसी थी, जब ये रॉड यहाँ तक आई, यहाँ पहुँची और यहाँ पहुँच करके प्यारे बच्चों इसका एक टुकड़ा यहाँ से कटा और कट करके क्या हो गया, कट करके ये यहाँ से डी अटैच हो गया है। और अब डी अटैच होने के बाद इसका कौन सा पार्ट बचा, ये आधा पार्ट बचा और ये आधा पार्ट कितने एंगल थीटा तक जाएगा, ये प्यारे बच्चों आपको क्या करना है, कैलकुलेट करना है। तो भाई थोड़ा सा ऑब्जर्वेशन बढ़ाइए, ध्यान रखिए, है ना। ज़्यादा भारी क्वेश्चन अपने को ना तो करने हैं ना अभी कराने हैं, लेकिन हाँ थोड़ी सी अपनी ऑब्जर्वेशन बढ़ानी है। जब एडवांस का crash course आएगा तब जाके हम प्यारे बच्चों बढ़िया बढ़िया क्वेश्चंस पे और बढ़िया बढ़िया चर्चा करेंगे। फिलहाल अभी इसको समझते हैं। हाँ जी, ऐसे क्वेश्चंस में ओमेगा निकालने का सबसे अच्छा तरीका होता है एनर्जी कंजर्वेशन। और आप सभी जानते हैं रोटेशनल काइनेटिक एनर्जी क्या लिख सकता हूँ सर, रोटेशनल काइनेटिक एनर्जी लिख सकता हूँ हाफ आई ओमेगा स्क्वायर। और प्यारे बच्चों पोटेंशियल एनर्जी लिख सकता हूँ एम जी एच सी एम। क्या लिख सकता हूँ, एम जी एच सी एम। तो जब मैं इस क्वेश्चन को सॉल्व कर रहा हूँ तो आप ध्यान से देखें प्यारे बच्चों, हाँ जी ये रॉड पहले इस पोजीशन में थी, यहाँ पर प्यारे बच्चों इसका जीपी कितना मान लिया है, जीरो। सर ने कहा ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी कहीं पे भी क्या मानो, जीरो, तो ये जीरो है। जब ये रॉड यहाँ पहुँची, हाँ जी, तो यहाँ पहुँचने पर प्यारे बच्चों ये 90 डिग्री का तो एंगल घूमी, साथ ही साथ इसका जो सेंटर ऑफ मास है क्या वो प्यारे बच्चों यहाँ पे एल बाई टू नीचे आया। इस दैट के टूटने से पहले की बात कह रहा हूँ, है ना, तो टूटने से पहले तो ये कहानी चल रही होगी। अच्छा, इस एक्सिस के अबाउट जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया है, is this moment of inertia is M L square by three. तो प्यारे बच्चों initial potential energy plus kinetic energy is equals to yes final potential energy plus final kinetic energy मैं लिख सकता हूँ। हाँ जी, जीरो प्लस जीरो फाइनली कितना sir, minus M G L by two. और साथ ही साथ प्यारे बच्चों वन बाई टू, हाँ जी, M L square by three into omega square. Clear है प्यारे बच्चों? तो मैं इसका ओमेगा कैलकुलेट कर सकता हूँ। बड़ा स्टैंडर्ड रिजल्ट है, हर जगह काम आता है। एनर्जी कंजर्वेशन तो रॉड में लगाना ही है, जब भी कभी आपसे ओमेगा पूछेगा तो समझ लो एनर्जी कंजर्वेशन लगाना ही लगाना है। तो आप इसे सॉल्व करेंगे प्यारे बच्चों, तो सॉल्व करके M G L by two is equals to, हाँ जी, क्या one by two M L square by three into omega का स्क्वायर। ये, ये कैंसिल हो गए, एल से बेटे एल भी कैंसिल हो गया, तो यहाँ से जो मेरे पास ओमेगा स्क्वायर आएगा, that omega square comes out to be three G by L. Is that clear? This is the expression of the omega square. अब सोचो बेटे, अचानक से रोड के कितने टुकड़े हो गए, दो टुकड़े हो गए। अब ये जो आधा टुकड़ा बचा, इस आधे टुकड़े का ओमेगा तो उतना ही है, लेकिन अब सोचो इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया चेंज हो गया है। क्या हो गया इसका moment of inertia new, sir that is one by three M by two, हाँ जी, इंटू एल बाई टू का स्क्वायर।
क्या क्लियर है प्यारे बच्चों? ये हो गया इसका नया मोमेंट ऑफ इनर्शिया। साथ ही साथ इसका सेंटर ऑफ मास कहाँ पहुंच गया? ऊपर। कितने पर? एल बाई फोर पर। क्लियर है बेटे? अब सोचो ये फिर किसी एंगल थीटा पर जाएगा, अरे बाप रे बाप लंबी कहानी हो गई। तो क्या यहाँ पर इसकी फाइनल ओमेगा कितनी हो जाएगी? ज़ीरो। और अब जो इसकी फाइनल पोटेंशियल एनर्जी होगी वो होगी बेटे M G L by four one minus cos theta. Clear है? It would be the expression of its final potential energy. Clear है? चलो जी, फिर दोबारा से एनर्जी लगानी होगी मुझे, यहाँ से ओमेगा काम आ जाएगा तो लिखूंगा हाँ जी half, half, I dash omega square, कौन से वाला? ये वाला उठा के यहाँ रख देंगे, इज इक्वल्स टू सारी की सारी कहाँ चली गई? सारी की सारी पोटेंशियल एनर्जी में चली गई, यानी कि M G L by four one minus cos theta. Clear है? चलो भाई मेहनत करो थोड़ी सी। I dash की वैल्यू कितनी आ गई यहाँ से? सर ये आ गई है one by three M by two L square by four is equals to M G L by four one minus cos theta. क्या क्लियर है बेटे? हाँ जी, फोर फोर और, और, और ये यहाँ से इसकी ये पावर कट गई, एम से प्यारे बच्चों एम कैंसिल हो गया। अच्छा भाई जी भी तो था, हाँ जी सर, जी से बेटे जी भी कैंसिल हो गया। तो जब आप सॉल्व करेंगे तो यहाँ से जो थीटा आएगा, this theta comes out to be 60 degree. Is that clear? तो देखिए कितना इंपॉर्टेंट कंसेप्ट था प्यारे बच्चों इसके अंदर, एनर्जी कंजर्वेशन, एनर्जी कंजर्वेशन के बाद मोमेंट ऑफ इनर्शिया में चेंज, और फिर मोमेंट ऑफ इनर्शिया में चेंज के बाद फिर प्यारे बच्चों एनर्जी कंजर्वेशन। क्लियर है स्टूडेंट्स? और यहाँ एल बाई फोर तो आप समझ रहे हैं क्यों आएगा, क्योंकि जब आप यहाँ सेंटर ऑफ मास को देखेंगे तो ये basically M G L C M one minus cos theta से प्यारे बच्चों ये एक्चुअल में आता है। चलिए बढ़ते हैं आगे और करते हैं एक और सवाल। भाई ये वाला सवाल हमेशा पूछा जाता है, अ, ध्यान दीजिए please. Two identical ladders each of mass M and length L are resting on the rough horizontal surface as shown. Clear है प्यारे बच्चों? A block of mass M hangs from point P, P point पर ब्लॉक हैंग कर रहा है। If the system is in equilibrium then the find the magnitude and the direction of the frictional force at point A and B. तो आपसे कह रहा है प्यारे बच्चों ए और बी पर एक्ट करने वाले फ्रिक्शन फोर्स के मैग्नीट्यूड को कैलकुलेट कीजिए। ठीक है, करिए फटाफट से सॉल्व, नहीं तो चलिए मेरे साथ चलते हैं, आइए फटाफट से इसका सॉल्यूशन देखते हैं। बेटे इस डायग्राम को थोड़ा सा ऐसे बनाइए, सब बच्चे जानते हैं कॉन्टैक्ट सरफेस से प्यारे बच्चों नॉर्मल रिएक्शन जनरेट होता है, तो ये नॉर्मल रिएक्शन आ गया ग्राउंड से। दोनों चूंकि आइडेंटिकल है तो एन वन एन टू को बराबर कर सकता हूँ। इस रॉड का मास प्यारे बच्चों एम जी है, इसका भी कैपिटल एम जी है, छोटे वाले का स्मॉल एम जी है।
इधर फ्रिक्शन एफ, इधर फ्रिक्शन एफ, ऑब्वियस है इक्वल एंड अपोजिट है, तभी तो पूरा सिस्टम इक्विलिब्रियम में है। क्लियर है? अच्छा, अब मैं कुछ इक्वेशंस लिखना चाहता हूँ फोर्स बैलेंस करने की और टॉर्क बैलेंस करने की, ताकि मैं इस फ्रिक्शन की वैल्यू को प्यारे बच्चों कैलकुलेट कर पाऊँ। ज़्यादा समझाने में समय मुझे ख़राब नहीं करना है इस क्वेश्चन को, क्योंकि ऐसे क्वेश्चन मैं आपको पहले भी करा चुका हूँ फिर। लेकिन बस इसमें एक बात का ध्यान रखना है, क्या इसमें इस बात का ध्यान रखना है कि जब भी आप टॉर्क लिखेंगे या तो इस पॉइंट के अबाउट लिखो या इस पॉइंट के अबाउट लिखो। क्यों? क्योंकि जब इसके अबाउट लिखोगे तो एन वन एफ देखो सारे के सारे ये सारे के सारे सब जीरो हो जाएंगे, या इसके अबाउट लिखो। क्यों? क्योंकि यहाँ पर भी कुछ फोर्सेस क्या होते हैं प्यारे बच्चों, जनरेट होते हैं। जैसे अगर मैं इसका एक डायग्राम बनाऊं, डिटेल्ड एनालिसिस करूं, तो यहाँ पर क्या होगा, जब मैं एक रॉड का एफ बी डी बनाऊंगा तो मुझे रॉड पर एफ तो पता है, रॉड का एम जी तो पता है, रॉड पर ये नॉर्मल तो पता है, लेकिन मुझे ये नहीं पता कि इस सपोर्टिव एंड पर कितना फोर्स जनरेट हो रहा होगा, जो कि आ जरूर रहा है। तो उसको गायब करने के लिए जब मैं किसी सिंगल बॉडी के लिए इक्वेशन लिखूंगा टॉर्क की, तो टॉर्क किस पॉइंट के अबाउट लिखूंगा, इस पॉइंट के अबाउट लिखूंगा। बाकी तो होशियार हो तुम यार भाई, कौन सा कोई प्यारे बच्चों बहुत बड़ा काम है। आइए फटाफट से इसका डिटेल डायग्राम मैं बना चुका हूँ। एन वन प्यारे बच्चों, एन टू, ये इसकी लेंथ, ये एम जी पॉइंट पी, इधर एफ, इधर एफ, एफ वन एफ टू के बराबर होंगे। चलो जी, तो प्यारे बच्चों इक्वेशन लिखते हैं सबसे पहले। हाँ जी, ये मैंने लिखा यहाँ से N one N one N के बराबर है, तो क्या N one plus N two is equals to N one plus N two is equals to capital M G plus capital M G plus small M G. तो देखो एन एन से बराबर है तो टू एन आ गया, तो यहाँ से ये वाली इक्वेशन आ गई। हाँ जी, दिखाई दे रही है सब बच्चों को। चलो जी, ये इक्वेशन आ गया बेटे, यहाँ से नॉर्मल रिएक्शन मेरे पास इतना आ गया है। मुझसे पूछ रहा है फ्रिक्शन की वैल्यू कितनी होगी। यार म्यू एन हो जाती है अगर म्यू पता होता है, लेकिन म्यू नहीं पता है भाई। तो इस फ्रिक्शन की वैल्यू कैलकुलेट करने के लिए प्यारे बच्चों मैंने सिंगल रॉड का एफ बी डी बनाया, इसका, केवल इस रॉड का, जो देख रहे हैं ये वाले, देख रहे हो रॉड, हाँ, इस पर ये क्या लग रहा है सर, इस पर ये लग रहा है नॉर्मल, इस पर ये लग रहा है प्यारे बच्चों फ्रिक्शन, इसका खुद का एम जी, और यहाँ पर भी कुछ फोर्स आ रहे होंगे जैसे हिंज फोर्स टाइप्स जो फोर्सेस होते हैं, लेकिन इनके टॉर्क को मुझे नहीं लिखना है, ना मुझे इनके बारे में पता है, तो मैं इसी पॉइंट के अबाउट क्या करूँगा, टॉर्क बैलेंस कर दूंगा। बाकी आप समझदार हैं, तो जब इस पॉइंट के अबाउट टॉर्क लिखेंगे तो इस पॉइंट के अबाउट टॉर्क देखें किस किस का टॉर्क आएगा, क्या एक एन का टॉर्क आएगा, ओके, क्या एक एम जी का टॉर्क आएगा, ओके, क्या बेटे एक फ्रिक्शन का टॉर्क आएगा, और सारे के सारे टॉर्क, नेट टॉर्क क्या होगा, जीरो, क्योंकि पूरी बॉडी क्या है, इक्विलिब्रियम में है, तो इसलिए torque about point P is equals to zero. M G का torque M G L by two cos theta, N L cos theta, F L sine theta. जरा सा भी टाइम मैं ख़राब नहीं कर रहा हूँ, आप जानते हैं, नहीं जानते तो प्लीज़ इस क्वेश्चन को जरूर करेंगे। जब आप सिंप्लीफाई करेंगे, सॉल्व करेंगे तो प्यारे बच्चों मेरे पास इस फ्रिक्शन की वैल्यू आ जाएगी m plus m g cot theta by two. Clear है? तो this would be its answer. तो क्या ध्यान रखना है, सिंगल रॉड का इस टॉप मोस्ट पॉइंट के अबाउट टॉर्क आपको क्या करना है प्यारे बच्चों, जीरो कर देना है। आइए बढ़ते हैं आगे और करते हैं अगला सवाल। हाँ प्यारे बच्चों, small object of uniform density rolls up a curved surface with an initial velocity v. It reaches up to a maximum height of what? 3v square by 4g with respect to the initial position, then the object is. अरे यार बताओ कैसा सवाल है, हमें क्या पता ऑब्जेक्ट क्या होगा। आपसे कह रहा है प्यारे बच्चों नेचर ऑफ द ऑब्जेक्ट आपको बताना है। अगर ये बॉडी रोल करती हुई कहाँ तक चली जाती है, रोल करती हुई कितनी हाइट तक चली जाए प्यारे बच्चों, three V square by four G तक चली जाए। क्लियर है? तो बहुत बड़ा काम नहीं है। पहली बात तो इसमें कंसेप्ट आप ये समझें। हाँ जी, क्या कंसेप्ट समझना है? कंसेप्ट ये समझें प्यारे बच्चों, जब भी कभी प्योर रोलिंग होती है, क्या होती है प्यारे बच्चों, जब भी कभी प्योर रोलिंग होती है तो प्योर रोलिंग के केस में जो स्टैटिक फ्रिक्शन होता है प्यारे बच्चों, इस स्टैटिक फ्रिक्शन का जो वर्क डन होता है वो क्या होता है, ज़ीरो। और स्टैटिक फ्रिक्शन के वर्क डन के ज़ीरो होने की कंडीशन में we can easily conserve the energy. Clear है? हाँ, क्योंकि स्टैटिक फ्रिक्शन का वर्क डन प्यारे बच्चों यहाँ पर ज़ीरो मानते हैं। तो जरा देखो, और एक प्योर रोलिंग की कंडीशन में सर ने क्या बताया था, सर प्योर रोलिंग की कंडीशन में v, हाँ जी, और ये क्या है प्यारे बच्चों, omega, so that v is equals to r omega. लेकिन ये कंडीशन केवल और केवल कहाँ पर है प्यारे बच्चों, ये कंडीशन केवल और केवल ग्राउंड पर क्या करती है, होल्ड करती है। तो आपसे बोले V C M is equals to r omega is the condition of pure rolling, yes, but it is only when the body is pure rolling on ground. Is that clear? अब प्यारे बच्चों ध्यान से समझें, अगर मान लो मैं आपसे कहूँ कि ये जो बॉडी है ये इस तरह से किसी प्लैंक के ऊपर प्योर रोल कर रही है, कितने से, वी सी एम से, और ये है ओमेगा, और ये प्लैंक खुद कितने से जा रही है, वी वन से। हाँ प्यारे बच्चों, V C M R omega ये we one है। अब इस सिचुएशन में प्योर रोलिंग की अगर बात करें तो इस सिचुएशन में V C M is equals to R omega is not the condition for pure rolling. Okay, so pure rolling के लिए कंडीशन ये होती है कि जो कॉन्टैक्ट पॉइंट होता है, मान लीजिए ये P है और ये क्या है प्यारे बच्चों Q, तो velocity of point P with respect to Q should be zero. This is actually the condition for pure rolling. अब जरा P point की वेलोसिटी देखिए क्या लिख सकता हूँ। जब ये बॉडी V और ओमेगा से चल रही है, ट्रांसलेट प्लस रोटेट कर रही है, तो क्या इस पॉइंट के पास वेलोसिटी होगी V C M plus R omega? और जरा सोचो इस वाले पॉइंट की वेलोसिटी क्या होगी प्यारे बच्चों, we one होगी। तो रिलेटिव स्लिपिंग ना हो, ये प्योर रोलिंग की कंडीशन होती है। तो इसका मतलब this P and this Q should be equal, यानी कि V P Q zero तो V P minus V Q is equals to zero. तो प्यारे बच्चों वी पी बराबर वी क्यू, यानी कि V C M plus R omega is equals to V one is the condition for pure rolling in this case. Clear है ना? तो थोड़ा सा बस इस बात का प्यारे बच्चों ध्यान रखना है, V C M is equals to R omega pure rolling की कंडीशन केवल और केवल कहाँ होती है? ग्राउंड पर। अगर किसी मूविंग सरफेस पर कोई बॉडी मूव कर रही हो तो वहाँ प्योर रोलिंग की ये कंडीशन नहीं होती है। क्लियर है? अच्छा खैर, अपना हालांकि इससे अपने को बहुत ज़्यादा लेना देना नहीं था, अपनी तो सिंपल ग्राउंड पे तो जा रही है, तो ग्राउंड पे जा रहा है तो वी बराबर आर ओमेगा। अब सोचो यहाँ से बॉडी चलते हुए यहाँ पहुंची, यहाँ पहुंचेगी तो इसका v कितना होगा? जीरो, क्योंकि अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन ये क्या है? मैक्सिमम हाइट। जब v नहीं रहा तो मैं g के क्या करूंगी? कौन? ओमेगा भी क्या हो गया प्यारे बच्चों? जीरो, क्योंकि v और ओमेगा के लिए प्योर रोलिंग की कंडीशन क्या करती है प्यारे बच्चों? होल्ड करती है। क्लियर है? अब चलते हैं यहाँ से, जब मैं यहाँ लिखूंगा तो यहाँ इसकी जो एनर्जी है, इनिशियल काइनेटिक एनर्जी दस, that is half M V square. प्यारे बच्चों हाफ आई ओमेगा स्क्वायर भी लिखना है, और चूंकि वी आर ओमेगा के बराबर है, okay, V is equals to R omega, तो यहाँ से मैं लिख सकता हूँ half M V square plus half, हाँ जी, आई और ओमेगा को लिख सकता हूँ बेटे वी स्क्वायर अपॉन आर का स्क्वायर, और आई को मैं लिख रहा हूँ सी एम आर स्क्वायर। क्या लिख रहा हूँ बेटे? C M R square. C एक कांस्टेंट है, जैसे C is equals to one किसके लिए? रिंग के लिए। C is equals to half किसके लिए? डिस्क के लिए। C is equals to two by three किसके लिए? होलो स्फीयर के लिए, सॉरी हाँ होलो। और C is equals to two by five किसके लिए प्यारे बच्चों? Sir this is for the solid sphere. Is that clear? तो बस मजा आ गया। यहाँ से प्यारे बच्चों half M V square plus one by two क्या C M R square V का स्क्वायर अपॉन आर स्क्वायर, ये हो गए छम्मा छम्मा। तो यहाँ से one by two M V C square one plus C आ गया है इसकी इनिशियल काइनेटिक एनर्जी का एक्सप्रेशन। आशा करता हूँ प्यारे बच्चों समझ में आ रहा है। एक क्वेश्चन से बहुत सारी चीज़ें हम लोग चर्चा कर रहे हैं। यहाँ पर फाइनल कितनी होगी? जीरो। लेकिन जरा सोचो कि इसकी पोटेंशियल एनर्जी इतनी है, यस। तो एनर्जी कंजर्वेशन क्या कहता है? एनर्जी कंजर्वेशन कहता है K initial plus U initial is equals to K final plus U final. इसकी वैल्यू उठा के यहाँ रख दो भाई, half M V square one plus C, final kinetic कितनी? जीरो। और प्यारे बच्चों पोटेंशियल एनर्जी हो गई M G H C M, यानी कि थ्री वी स्क्वायर बटे फोर जी। ओके, जब आप इसे सॉल्व करेंगे तो प्यारे बच्चों सॉल्व करके जो सी की वैल्यू आएगी, that value of C comes out to be yes one by two. और सब बच्चे जानते हैं वन बाई टू किसका होता है, तो डिस्क का होता है या सॉलिड सिलेंडर का भी होता है।
क्या बेटे बात समझ में आ रही है? तो मैं कह सकता हूं कि इसका जो आंसर होगा प्यारे बच्चों, that answer comes out to be option D, यानी कि disc is its answer. Clear है प्यारे बच्चों? क्वेश्चन बहुत सारे कराने का मन था, लेकिन मैं चाहता हूं कि दो तीन कंसेप्ट ही आपको कराऊं, लेकिन अच्छे से उनको कराऊं। तो हमने जिन कंसेप्ट पे चर्चा करी मेनली मोमेंट ऑफ इनर्शिया पर और इस तरह के सवालों पर, तो थोड़ा सा प्लीज़ इन पर फोकस करें। पेपर में आपके लिए ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। ठीक है प्यारे बच्चों, तो आज के लिए इतना काफ़ी है। मिलते हैं अगले टर्न पर एस एच एम के साथ। याद रखिए, पुराने प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस प्यारे बच्चों करते रहिए और साथ ही साथ पुराने वाले crash course के साथ कनेक्शन रखिए, तो जितनी चाहे थ्योरी वहाँ पर प्यारे बच्चों आप लोग अच्छे से पढ़ेंगे, क्योंकि बहुत सारे कंसेप्ट बहुत डिटेल में वहाँ पर कवर कराए गए हैं। ये तो एक छोटा सा नमूना था। Thank you very much to all of you, God bless you all.
प्यारे बच्चों, अगर आपको लेक्चर पसंद आ रहे हैं और मैं आपसे कहता हूं कि आपको लग रहा है कि ये टॉपिक भी सर से ही पढ़ना है और आप उसके लिए कोई आपकी क्यूरी है या कोई भी आपके किसी भी तरह का प्रॉब्लम है, तो आप इस टोल फ्री नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। टोल फ्री नंबर है one eight zero zero two one two one seven nine nine, one eight zero zero two one two one seven nine nine, अट्ठारह सौ इक्कीस इक्कीस सात सौ निन्यानवे, एक आठ शून्य शून्य दो एक दो एक सात नौ नौ।